गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल edushala में। देखिए इस वीडियो में हम लोग बिहार स्पेशल जितने भी इम्पोर्टेंट current अफेयर हैं इनको देखेंगे और ये 700 प्लस MCQ है जो विभिन्न स्रोतों से लिया गया है। तो ये आपके एग्जाम के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। केवल यही पढ़ के एग्जाम में चले जाइए, आपका बिहार स्पेशल से क्वेश्चन बन जाएगा। तो चलिए फिर इसको स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करने से पहले अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि आपको नए नए वीडियो मिलता रहे। साथ ही वीडियो को लाइक किया कीजिए, शेयर कीजिए। ये स्टार्ट करते हैं। तो फर्स्ट है इसमें राष्ट्रीय शिक्षक पुरस्कार 2022 से बिहार के किन शिक्षकों को सम्मानित किया जाएगा? तो ये उपयुक्त दोनों हैं, निशी कुमार और सौरभ सुमन को। हाल ही में बिहार विधान परिषद के नए सभापति ये देवेश चंद्र ठाकुर नियुक्त हुए हैं। नेक्स्ट है, हाल ही में पटना में आयोजित बिहार राज्य स्तरीय मेजर ध्यानचंद हॉकी बालिका अंडर 17 प्रतियोगिता को किस टीम ने जीता है? तो ये पटना ने जीता है। बिहार के किस जिले में स्थित विष्णुपद मंदिर में प्रवेश करने वाले मंत्री इजराइल मंसूरी के खिलाफ मुजफ्फरपुर कोर्ट में शिकायत दर्ज की गई है? तो ये गया, गया में है, ठीक है। हाल ही में बिहार विधानसभा के नए अध्यक्ष बने हैं अवध बिहारी चौधरी बने हैं। छिहत्तरवें स्वतंत्रता दिवस 2022 के अवसर पर गांधी मैदान पटना में निकाली गई झांकियों में किस विभाग को झांकी को पहला स्थान मिला है? तो ये हो जाएगा कृषि विभाग। बिहार के किस कलाकार की पेंटिंग को Limca book of world record में शामिल किया गया है? राजीव राज। देश का सबसे बड़ा जूट और नेचुरल फाइबर पार्क बिहार के किस जिला में स्थापित किया जा रहा है? ये पूर्णिया में। ग्रामीण विकास विभाग ने 2022 की प्रथम तिमाही अप्रैल से जुलाई में मनरेगा के तहत जिलों के प्रदर्शन रिपोर्ट जारी किए हैं। तो इस रिपोर्ट में बिहार का कौन सा जिला राज्य में पहले स्थान पे है? तो ये हो जाएगा बक्सर। बिहार के किस जिले में बच्चे के सपने साकार करने के लिए नटखट साइंस लैब शुरू किया गया है? तो ये भागलपुर में, ठीक है, भागलपुर में। बिहार के किस जिला में स्थित चनपटिया चनपटिया स्टार्टअप जोन से मलेशिया, इंडोनेशिया, कतर और दुबई से कपड़े का निर्यात किया जाएगा? तो ये पूर्वी चंपारण में स्थित है चनपटिया। राज्य के सभी भूमिहीन लोगों को कितने डिसमिल जमीन देने की घोषणा की गई है? तो ये पाँच डिसमिल। हाल ही में बिहार के किस उत्पाद को जीआई टैग दिया गया है? मिथिला मखाना को दिया गया है। बिहार में सहजन की खेती पर प्रति एकड़ कितने रुपए का अनुदान देने का फैसला राज्य सरकार ने किया है? तो ये पचा पचास हजार, ठीक है, पचास हजार। किस अध्यादेश के अंतर्गत नगर निकाय चुनाव में आम जनता नगर निगम के मेयर और डिप्टी मेयर के साथ विभिन्न नगर निकायों के प्रमुखों का चुनाव करेगी? तो ये बिहार नगरपालिका संशोधन अध्यादेश 2022 के अनुसार। बिहार के किस खिलाड़ी ने राष्ट्रीय स्पेल राष्ट्रीय ग्रेपलिंग है तो राष्ट्रीय ग्रेपलिंग कुश्ती में स्वर्ण पदक जीता है, भूषण कुमार महतो ने जीता है। बिहार इंडस्ट्री एसोसिएशन के अध्यक्ष बने हैं अरुण अग्रवाल बने हैं। हाल ही में बिहार सरकार द्वारा बाल विवाह तथा दहेज प्रथा को समाप्त करने के उद्देश्य से किस अभियान की शुरुआत की गई है? समाज सुधार अभियान की शुरुआत की गई है। हाल ही में किस राज्य सरकार ने डिजिटल भूमि अभिलेख की डोर स्टेप डिलीवरी शुरू करने की घोषणा की है? तो ये बिहार के द्वारा किया गया है। भारत में पहली बार वैश्विक वैश्विक बौद्ध सम्मेलन की मेजबानी बिहार के किस स्थान को दिया गया है? तो ये हो जाएगा आपका नालंदा को। हाल ही में पर्यटन विभाग बिहार सरकार के द्वारा शेरशाह सूरी महोत्सव का आयोजन कहाँ किया गया था? तो रोहतास में किया गया था। बिहार के किस स्थान पर IT city विकसित किया जाएगा? तो ये राजगीर में। वर्ल्ड रोबोटिक्स चैंपियनशिप में बिहार के कितने छात्रों का चयन हुआ है? तो ये छः छात्रों का हुआ है। हाल ही में बिहार के किस खिलाड़ी का चयन Asia Pacific deaf badminton championship के छठे संस्करण में हुआ है? ये ऋत्विक आनंद का। हाल ही में राज्य सरकार ने 2500 साल पुरानी साइक्लोपियन वाल के लिए यूनेस्को के हेरिटेज स्थल की मांग के लिए प्रस्ताव भेजा। यह बिहार के किस स्थान पे है? ये राजगीर में है, बिहार के राजगीर में स्थित है। बिहार के पुनौरा धाम को स्वदेश दर्शन योजना के रामायण सर्किट में शामिल किया गया है। ये किस जिला में स्थित है? तो ये हो जाएगा सीतामढ़ी में। हाल ही में विधान परिषद के कबीर वाटिका में नवनिर्मित दो सौवां सत्र स्मृति स्तंभ का अनावरण किसके द्वारा किया गया? तो नीतीश कुमार के द्वारा किया गया है, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं, हाल ही में बिहार के पुनौरा धाम को स्वदेश दर्शन, अच्छा ये तो हो गया सीतामढ़ी हो जाएगा। नेक्स्ट है, विधान परिषद के कबीर वाटिका में नवनिर्मित दो सौवां सत्र स्मृति स्तंभ का अनावरण किया गया है, तो ये हो जाएगा नीतीश कुमार के द्वारा। किस मैथिली फिल्म कान फिल्म फेस्टिवल में शामिल किया गया है? तो ये धुइन को। बिहार के किस स्थान पर लॉजिस्टिक पार्क विकसित किया जाएगा? तो ये हो जाएगा, ये सभी है, बिहटा है, रक्सौल है, फतुआ है। हाल ही में आई पुस्तक the legend of Birsa Munda के लेखक बने हैं, तो ये उपयुक्त दोनों हैं। बिरसा मुंडा, अच्छा हाँ, तुहिन ए सिन्हा और अंकिता वर्मा, ठीक है, दोनों ही हो जाएगा। हाल ही में बिहार के किस जिला में विकेंद्रीकृत जैव चिकित्सा अपशिष्ट भस्मक की स्थापना की गई है? तो ये आपका हो जाएगा बक्सर में। किस जिला में भिखारियों द्वारा स्थापित बैंक राष्ट्रीय स्तर पर चर्चा में है? तो ये मुजफ्फरपुर में है। बिहार के किस भाषा के प्रसिद्ध लेखक गीतकार रविंद्रनाथ ठाकुर का निधन हो गया? तो ये मैथिली के थे। 22 मई 2022 को अंतर्राष्ट्रीय जैव विविधता दिवस के अवसर पर बिहार के पर्यावरण एवं वन एवं जलवायु परिवर्तन विभाग के द्वारा कौन सा एप्लीकेशन लॉन्च किया गया है? ये Bihar heritage tree application, D है इसका answer, Bihar heritage tree application. Bihar के किस जिला में बुद्ध सम्यक दर्शन संग्रहालय एवं बुद्ध स्मृति स्तूप का निर्माण किया जा रहा है? तो ये बोध सॉरी वैशाली में किया जा रहा है, वैशाली में किया जा रहा है। नेक्स्ट देखते हैं, बिहार के किस कॉलेज को मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन की ओर से स्टडी इन इंडिया प्रोग्राम के तहत चयनित किया गया है? तो ये पटना वुमेन्स कॉलेज। बिहार में कहाँ पर अंतर्राष्ट्रीय पितृपक्ष मेला का आयोजन किया जाएगा? तो ये पुनपुन में। बिहार का नीमा गांव फिल्म नीना नीमा गांव में फिल्म सिटी का निर्माण किया जा रहा है। कहाँ स्थित है नीमा गांव? रा, राजगीर में। सत्रह अगस्त को दशरथ मांझी महोत्सव 2022 का आयोजन किया गया, तो ये किस जिले में? गया जिले में किया गया है। बिहार दिवस के अवसर पर हार्पर कोलिंस इंडिया द्वारा किस पुस्तक की घोषणा की गई है? तो ये हो जाएगा the book of Bihari literature. हाल ही में जारी चौथे राज्य स्वास्थ्य सूचकांक में बड़े राज्यों की सूची में बिहार को कौन सा स्थान मिला है? तो बिहार को नीचे से दूसरा मिला है, ठीक है, नीचे से दूसरा। बिहार के किस जिला में बिहार का पहला तैरता हुआ सौर ऊर्जा संयंत्र विस्तारित किया जाएगा? तो ये आपका हो जाएगा Darbhanga. A M R D A India Today best university ranking 2022 के अंतर्गत पटना विश्वविद्यालय को भारत में कौन सा स्थान मिला है? तो ये पच्चीसवां मिला है। बिहार में बनी नई सरकार में कुल कितने मंत्रियों ने शपथ लिया है? इकतीस मंत्रियों ने। हाल ही में जल जीवन हरियाली अभियान को विस्तार करने के लिए कितने करोड़ रुपए की स्वीकृति दी गई है? तो ये बारह हजार पाँच सौ तिरसठ करोड़ रुपए। राज्य के लोगों को मानचित्र सहित भूमि संबंधी डिजिटल दस्तावेज को घर पहुंचाने वाला बिहार कौन सा राज्य बन गया है? तो ये पहला राज्य बन गया है। बिहार के किस जिले में कोसी नदी पर डगमारा जल विद्युत परियोजना का निर्माण किया जा रहा है? तो ये आपका हो जाएगा डगमारा जल विद्युत परियोजना है ना, तो ये सुपौल। केंद्रीय स्वास्थ्य और एवं परिवार कल्याण मंत्री मनसुख मंडाविया ने बिहार के किस स्थान में फसाई की राष्ट्रीय खाद्य प्रयोगशाला का उद्घाटन किया है? तो ये हो जाएगा रक्सौल में। स्पोर्ट्स स्टार एसएस अवार्ड 2022 के सम्मान के अंतर्गत किस खिलाड़ी को विशेष मान्यता पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? प्रमोद भगत को। बिहार के किस व्यक्ति को हैंडबॉल फेडरेशन ऑफ इंडिया का उपाध्यक्ष नियुक्त किया गया है? तो ये ब्रज किशोर शर्मा। भारतीय भूवैज्ञानिक सर्वेक्षण बिहार के किस जिले में दो सौ बाईस आठ आठ मिलियन टन सोने का भंडार पाए जाने की पुष्टि की गई है जमुई में, जमुई के जिले में। बिहार सरकार ने हाल ही में मेडिकल और इंजीनियरिंग कॉलेज में महिलाओं को कितने प्रतिशत आरक्षण देने की घोषणा की है? तो थर्टी थ्री परसेंट हो जाएगा। हाल ही में स्वतंत्रता दिवस के अवसर पर बिहार के कितने पुलिसकर्मियों को विभिन्न पदकों से सम्मानित किया गया है? छब्बीस छब्बीस को। बिहार के किस अस्पताल में नेशनल कैंसर मैनेजमेंट सेंटर स्थापित किया जाएगा? तो ये एम्स पटना में national cancer management centre. Bihar के किस व्यक्ति को global leader of the year 2021-22 पुरस्कार सम्मानित किया गया है? सुनैना सिंह को। पटना और सोनपुर के बीच में किस टापू पर मां गंगा की 101 मीटर ऊंची प्रतिमा स्थापित की जाएगी? ये सबलपुर में। बिहार राज्य का नया प्रमुख मुख्य सचिव किसे बनाया गया है? तो ये अमीर सुबहानी को। बिहार की किस महिला को ग्रामीण एवं अंचित वंचित महिलाओं को सशक्त बनाने में उत्कृष्ट योगदान के लिए नारी शक्ति पुरस्कार दिया गया है? तो ये हो जाएगा वो अनीता गुप्ता। हाल ही में बिहार के किस जिला में ड्रोन उद्योग को विकसित करने के लिए उत्पादन और रिसर्च अनुसंधान company Aileron navigation private limited का शुभारंभ किया गया है? तो ये हो जाएगा आपका डी है औरंगाबाद। बिहार के किस प्रोफेसर ने न्यूटन के फार्मूला बाइनोमियल थ्योरम को सुलझाया है? तो ये professor R N Singh. Bihar investor meet का आयोजन कहाँ किया गया? दिल्ली में। दिल्ली के प्रगति मैदान में भारत भारतीय अंतर्राष्ट्रीय व्यापार मेला के चालीसवें संस्करण में बिहार को कौन सा पदक मिला है? तो स्वर्ण पदक मिला है। भारत में कुल पंजीकृत इलेक्ट्रिक वाहनों की संख्या के अनुसार बिहार का कौन देश में कौन सा स्थान है? ये चौथा है। स्वच्छता सर्वेक्षण 2021 में ओवरऑल रैंकिंग में बिहार का स्थान बताना है, सत्रहवां है। भगवान बुद्ध की भारत की सबसे बड़ी सोए हुए मुद्रा में मूर्ति का निर्माण कहाँ किया जा रहा है? तो ये बोध गया में। हाल ही में स्वतंत्रता दिवस के अवसर पर बिहार के कितने पुलिस अधिकारियों को केंद्रीय गृह मंत्री पदक से सम्मानित किया गया है? सात। हाल ही में बिहार के किस व्यक्ति को लक्ष्मी हरि स्मृति उपन्यास सम्मान 2022 के लिए चयनित किया गया है? तो ये हो जाएगा विभा रानी। बिहार के किस जिला में मुंडेश्वरी महोत्सव का आयोजन बिहार पर्यटन विभाग के द्वारा किया गया है? कैमूर जिला में। किस जिला में लौह अयस्क के भंडार मिले हैं? तो ये हो जाएगा जहानाबाद में। सीएम डिजिटल हेल्थ स्कीम को मंजूरी दी गई है। इसके तहत कितने रुपए खर्च किए जाएंगे? तो ये 300 करोड़ रुपए, 300 करोड़ रुपए। हाल ही में बिहार के किस व्यक्ति ने देसी बैटरी मैनेजमेंट सिस्टम और लिथियम आयन बैटरी से आर्मी के लिए एक इन्वर्टर बनाया है जिसे डीआरडीओ ने भी सर्टिफाइड किया है, तो ये अभिजीत ने बनाया है। राज्य के सभी सार्वजनिक गाड़ियों में सुरक्षा के लिए कौन सा बटन अनिवार्य कर दिया है? तो ये इमरजेंसी बटन अनिवार्य किया है। पूर्व मध्य रेलवे का कौन सा स्टेशन कमाई करने में पहले स्थान पे है? तो ये हो जाएगा पटना जंक्शन। देश भर में, देश भर से काम के लिए विदेश जाने में बिहार का स्थान कौन सा है? बिहार का स्थान इसमें दूसरा है। बिहार के रामपुर चौरम थाना को देश के दस सर्वश्रेष्ठ थाने में शामिल किया गया है। बिहार के किस जिले में स्थित है? तो ये हो जाएगा अरवल में। हाल ही में हुई राज्य में पहली पक्षियों की जनगणना में राज्य में पक्षियों की कितनी प्रजातियां हैं? तो 202 प्रजातियां हैं। बिहार के किस पेय पदार्थ को शीतल पेय के रूप में लॉन्च किया गया है? तो ये नीरा को। प्राचीन पाटलिपुत्र के अवशेष की जानकारी के लिए बिहार के किस स्थान पर मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के द्वारा खुदाई का शुभारंभ किया गया है? तो ये हो जाएगा म्यूजियम परिसर पटना में। देश का साठवां इस्कॉन मंदिर का उद्घाटन किया जा रहा है, तो ये आपका कहाँ पे किया जा रहा है? पटना में। हाल ही में बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने 10 अगस्त 2022 को आठवीं बार मुख्यमंत्री के पद की शपथ ली है। नीतीश कुमार किस वर्ष पहली बार बिहार के मुख्यमंत्री बने थे? तो ये 2000 में बने थे। नेक्स्ट देखते हैं, हाल ही के घोषणा के अनुसार दहेज प्रथा और बाल विवाह के खिलाफ किसे ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया गया है? स्कूली छात्र छात्राओं को। इक्यासी का डी है। राज्य में वैशाली महोत्सव का आयोजन कब से कब तक किया गया? चौदह से सोलह अप्रैल 2022 तक। हाल ही में आयोजित हेमन ट्रॉफी पर बिहार के भागलपुर जिला ने कब्जा किया है। यह ट्रॉफी किस खेल से संबंधित है? क्रिकेट से संबंधित है। राष्ट्रीय पंचायती राज पुरस्कार 2022 के अंतर्गत अलग अलग कैटेगरी में बिहार को कुल कितने पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? तो बारह। सड़क हादसे में गोल्डन आवर में अस्पताल पहुंचाने में बिहार का स्थान कौन सा है? पंद्रहवा स्थान है। बिहार के सी ई एम एस प्रणाली को राष्ट्रीय स्तर पर अवार्ड ऑफ एक्सीलेंस दिया है। तो C E F E M S का फुल फॉर्म क्या है? तो इसका फुल फॉर्म है कॉम्प्रिहेंसिव फाइनेंस मैनेजमेंट सिस्टम, ठीक है। ये C F M A C है, ठीक है, एफ है, तो कॉम्प्रिहेंसिव फाइनेंस मैनेजमेंट सिस्टम इसका फुल फॉर्म है। किस कंपनी के कॉरपोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी फंड के माध्यम से बिहार के सभी जिलों में मेदांता हॉस्पिटल की स्थापना, तो ये हो जाएगा पेप्सिको, ठीक है, की जाएगी। किस जिला को वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट के तहत मखाना उत्पादन के लिए पीएम अवार्ड से सम्मानित किया गया है? तो ये है दरभंगा। बिहार को पोटास और क्रोमाइट खनिज के कितने ब्लॉक आवंटित किए गए हैं? चार।
बिहार के चीनी मिलों में किस राज्य का मॉडल लागू होगा? तो ये महाराष्ट्र में। हाल ही में लॉन्च की गई बिहार स्टार्टअप पॉलिसी 2022 के अंतर्गत स्टार्टअप के लिए कितने लाख का सीड फंड दिया जाएगा? तो ये 10 लाख। भारत के प्रसिद्ध फेलोशिप प्रधानमंत्री रिसर्च फेलो के लिए बिहार के किस छात्र का चयन किया गया है? तो ये शमशाद अशरफ को, शमशाद अशरफ को। केंद्र सरकार द्वारा आयोजित कार्यक्रम विज्ञान सर्वत्र पूज्यते के अंतर्गत बिहार के किस कॉलेज का चयन किया गया है? तो इसमें है सीएम साइंस कॉलेज। बिहार का पहला ट्रैफिक पार्क किस जिला में बनाने की मंजूरी हुई है? पटना में। हाल ही में एक नई योजना के तहत बुनकरों को फ्रेम लूम की खरीद पर कितने प्रतिशत का अनुदान देने का घोषणा किया है? तो ये हो जाएगा 90 परसेंट तक। किस वर्ष तक बिहार को कालाजार मुक्त बनाने का लक्ष्य रखा गया है? तो ये 2022 तक। I S F R 2021 की रिपोर्ट के अनुसार बिहार का वन आवरण कितना वर्ग किलोमीटर है? तो ये है तिरसठ सॉरी सात हज़ार तीन सौ अस्सी पॉइंट सात नौ वर्ग किलोमीटर है। ठीक है, ए है इसका answer. Popular Front Office of India नाम से आतंकी संगठन का बिहार के किस जिला में मुख्यालय खोला गया था? तो ये पूर्णिया में। हाल ही में नेशनल वाटर डेवलपमेंट अथॉरिटी की खोज से बिहार के किस तकनीकी संस्थान को बिहार की गंगा और झारखंड की स्वर्ण रेखा और दामोदर नदी को जोड़ने का प्रोडक्ट है दिया गया है? तो ये एनआईटी पटना को। आज़ादी के अमृत महोत्सव के तहत बिहार के सभी अड़तीस जिलों में कब से कब तक बिजली महोत्सव का आयोजन किया गया है? 25 से 30 जुलाई 2022। हाल ही में बिहार को पहली बार राज्य और केंद्र शासित प्रदेश की श्रेणी में राष्ट्रीय S S M E award पुरस्कार 2022 का कौन सा पुरस्कार इसको मिला है? तो ये द्वितीय पुरस्कार। किस तिथि को मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के द्वारा इमरजेंसी रिस्पांस सपोर्ट सिस्टम आपात नंबर 112, ठीक है, 112 का लोकार्पण किया गया है? तो ये 1 जून 2022 को। हाल ही में बिहार के किस व्यक्ति को आईएमए का सर्वोच्च सम्मान से सम्मानित किया गया है? मौसम वत्स को सम्मानित किया गया है। बिहार के किस विश्वविद्यालय के वैज्ञानिकों ने सुपर फाइन कैल्शियम ऑक्साइड तैयार किया है जो पानी में मौजूद फ्लोराइड और आर्सेनिक को हटाने में उपयोगी और प्रभावी होगा? तो ये है आर्यभट्ट ज्ञान विश्वविद्यालय ने किया है। बिहार सरकार बेघरों और गरीबों के रहने के लिए किसके नाम पर नगर बसाएगा? तो ये नरेंद्र मोदी और नीतीश कुमार के नाम पे।
किस तिथि से पूरे बिहार में सिंगल यूज प्लास्टिक और उससे बनी सामग्री पर पूर्णतः रोक लगा गई? तो ये एक जुलाई 2022, एक जुलाई 2022। राज्य में प्राकृतिक खेती के लिए कितने सालों तक एक विशेष अभियान चलाया जाएगा? ये तीन सालों तक। किस योजना के तहत राज्य के किसान ओला उबर के तर्ज पर ट्रैक्टर समेत अन्य कृषि यंत्रों की बुकिंग कर सकेंगे? तो ये है मुख्यमंत्री हरित कृषि संयंत्र योजना। बिहार के किस बिहार के कृषि वैज्ञानिकों द्वारा विकसित की गई सबौर कृष्णकली सब्जी किस सब्जी की नई प्रजाति है? तो ये हो जाएगा बैंगन की। हाल ही में नौवीं सीनियर राष्ट्रीय रग्बी प्रतियोगिता के फाइनल में बिहार ने किस राज्य को हराकर खिताब पर कब्जा किया है? तो ये हो जाएगा पश्चिम बंगाल को। बिहार के किस योजना को केंद्र ने मॉडल के रूप में स्वीकार किया है? तो यह है भिक्षावृत्ति निवारण योजना। हाल ही में बिहार के किस जिला में एक शूटिंग रेंज विकसित करने की योजना बनाई जा रही है? जमुई में। बिहार लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष किसे चुना गया है? अतुल प्रसाद को। बिहार के किस शिक्षक का चयन तंजानिया में शिक्षा के नवाचार के लिए किया गया है? तो ये अजीत कुमार प्रभाकर, अजीत कुमार प्रभाकर हो जाएंगे। अब नेक्स्ट देखते हैं, हाल ही में पटना उच्च न्यायालय के प्रथम महिला जज का निधन हो गया, इनका नाम क्या था? इंदु प्रभा सिंह। बिहार के नगर निगम के सफाई के ब्रांड एम्बेसडर कौन बने हैं जिन्हें सम्मानित किया गया है? तो ये संजय मिश्रा बने हैं, संजय मिश्रा। बिहार की टेक्सटाइल और लेदर नीति मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के द्वारा कब लॉन्च की गई है? तो ये 8 जून 2022 को। बिहार के किस व्यक्ति ने मानव रहित विमान का एक मॉडल तैयार किया है? तो ये सावेद अख्तर ने किया है। राज्यसभा के लिए बिहार से कितने प्रत्याशी निर्वाचित घोषित किए गए हैं? पाँच। हाल ही में एसबीआई के मैनेजिंग डायरेक्टर के रूप में चयनित आलोक चौधरी। बिहार के किस जिले से ये संबंधित हैं? ये समस्तीपुर से संबंधित है, ठीक है, समस्तीपुर से। हाल ही में पुनः निर्मित गांधी सेतु का उद्घाटन किसके द्वारा किया जा रहा है? तो ये नीतीश कुमार और नितिन गडकरी के द्वारा। बिहार के पूर्वी चंपारण जिला में शुरू की गई गार्जियन ऑफ चंपारण अभियान किससे संबंधित है? ये वृक्ष संरक्षण से संबंधित है। हाल ही में बावन वर्ष के लंबे समय बाद उत्तर कोयल जलाशय योजना के निर्माण को मंजूरी दी गई है, तो इसके लिए केंद्र सरकार के द्वारा कितने रुपए करोड़ रुपए स्वीकृत किए गए हैं? तो ये आपका हो जाएगा सत्रह सौ अड़तीस करोड़ रुपए। हाँ, जमशेदपुर में आयोजित आयोजित चौथी इंडिया ओपन जेवलिन थ्रो प्रतियोगिता में बिहार के किस खिलाड़ी ने कांस्य पदक जीता है? निशा कुमारी ने जीता है मशरूम उत्पादन में। बिहार देश में कौन से स्थान पर पहुंच गया है? तो ये प्रथम स्थान। बिहार में पहली बार गंगो उत्सव का आयोजन किस वर्ष किया जाएगा? तो ये तेईस में किया जाएगा, 2023 में। बिहार के किस वैज्ञानिक को विशिष्ट वैज्ञानिक पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? अनिल कुमार सिंह को। बिहार के किस जिला में बिहार पशु विज्ञान विश्वविद्यालय का शिलान्यास मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के द्वारा किया जाएगा? तो ये हो जाएगा पटना। पटना में अट्ठासी वर्षों बाद बिहार के किन दो स्थानों के बीच पहली बार ट्रेन परिचालन शुरू हो रहा है? मधुबनी से सहरसा। बिहार के किस वैज्ञानिक ने तीन नए चुंबकीय नैनो पदार्थ की संरचना की खोज की है? तो ये राकेश कुमार ने किया है। राष्ट्रीय शिक्षक पुरस्कार 2022 के लिए बिहार के कितने शिक्षकों को चयन किया गया है? छः छः है। बिहार के किस व्यक्ति को मरणोपरांत ये साहित्य अकादमी अनुवाद पुरस्कार के लिए चयनित किया गया है? तो ये शिखा गोयल। किस जिला में, बिहार के किस जिला में 550 करोड़ की लागत से निर्मित पेप्सी बॉटलिंग प्लांट का उद्घाटन मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के द्वारा किया गया? बेगूसराय में। हाल ही में केंद्र सरकार ने वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट के तहत बिहार के किस उत्पाद को प्रधानमंत्री अवार्ड से सम्मानित किया है? ये मखाना को। रोको टोको और फोटो अभियान बिहार के किस विभाग द्वारा चलाया जा रहा है? तो ये पुलिस विभाग के द्वारा। हाल ही में बिहार के किस व्यक्ति को India book of world record से सम्मानित किया गया है? ये मुरली मनोहर प्रसाद श्रीवास्तव को। किस वर्ग के लोगों के लिए मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के द्वारा मिशन आत्मनिर्भर अभियान शुरू किया गया है? महिला वर्ग के द्वारा शुरू किया गया है। हाल ही में बिहार के किस व्यक्ति को साहित्य भूषण पुरस्कार 2021 के लिए चुना गया है? तो ये है शिवदयाल। बिहार का पहला पेटेंट सेल किस जिला के में मिल खोलने की घोषणा की गई है? तो ये पटना में। बिहार में देश का पहला ग्रीनफील्ड एथेनॉल प्लांट का उद्घाटन 30 अप्रैल 2022 को किसके द्वारा किया गया है? नीतीश कुमार के द्वारा। बिहार पुलिस बा में बाल सिपाहियों की नियुक्ति के लिए उम्र सीमा क्या रखी गई है? तो ये हो जाएगा सी बारह से अठारह वर्ष। पटना में नवनिर्मित इस्कॉन टेम्पल का उद्घाटन कब किया गया है? तीन मई 2022 को। केंद्र सरकार की अमृत सरोवर योजना के तहत बिहार के कितने तालाबों का चयन अमृत सरोवर के रूप में विकसित करने के लिए किया गया है? तो ये 2850। किस रोग के उन्मूलन में बेहतर प्रदर्शन के लिए केंद्रीय स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्रालय के द्वारा बिहार को सम्मानित किया गया है? तो मलेरिया।
बिहार के किस जिला को प्रधानमंत्री पुरस्कार के अंतर्गत प्रथम पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? तो ये पटना को। यूनेस्को से ने लुप्त प्राय विश्व विरासत की सूची में लंगट सिंह कॉलेज का वेधशाला को जगह दी है। बिहार के किस जिले में है? तो ये मुजफ्फरपुर में है। किस किस स्थान पर स्पोर्ट्स साइंस सेंटर खोलने की मन घोषणा की गई है? तो ये राजगीर में राजगीर में। तेईस अप्रैल 2022 को वीर कुंवर सिंह की जयंती पर एक साथ कितने तिरंगा लहराकर विश्व रिकॉर्ड बनाया गया है? तो ये हो जाएगा अड़सठ हज़ार, सॉरी, अठहत्तर हज़ार है। तो अठहत्तर हज़ार से अधिक। डाक विभाग ने बिहार के किस व्यक्ति के नाम पर पाँच रुपए का टिकट जारी किया है? राजन कुमार के नाम पे। बिहार के किस जिला के डेयरी प्रोडक्ट को मोस्ट ट्रस्टेड ब्रांड अवार्ड से सम्मानित किया गया है? तो ये पटना। गुवाहाटी में आयोजित जूनियर नेशनल बालिका फुटबॉल चैंपियनशिप अंडर सेवेंटीन बिहार में को कौन सा स्थान इसमें मिला है? दूसरा स्थान मिला है। पावापुरी में स्थित अर्धमान आयुर्विज्ञान संस्थान का नाम बदलकर क्या रखा गया है? तो ये भगवान महावीर आयुर्विज्ञान संस्थान रखा गया है। सिविल सेवा दिवस के अवसर पर बिहार के किस अधिकारी को प्रधानमंत्री सम्मान से सम्मानित किया गया है? तो ये आपका हो जाएगा आनंद किशोर। राज्य का पहला ऑक्सीजन पार्क किस जिले में स्थापित किया जाएगा? तो गोपालगंज में। किस बैंक के द्वारा मेरा गांव मेरा बैंक पहल शुरू किया गया है? किस बैंक के द्वारा? तो ये भारतीय स्टेट बैंक के द्वारा, एसबीआई होगा, एसबीआई के द्वारा। हाल ही में मुख्यमंत्री समेकित चौर विकास योजना के तहत बिहार में किस चीज़ के उत्पादन को बढ़ाने के लिए योजना बनाई गई? तो ये हो जाएगा मछली पालन। राज्य के कितने थाने में महिला हेल्प डेस्क की शुरुआत की जाएगी? 500। महिलाओं का सर्वाधिक टीकाकरण करने में बिहार का कौन सा स्थान आया है? पांचवा स्थान आया है। Centre for monitoring Indian economy के ताज़ा रिपोर्ट के अनुसार ग्रेजुएट बेरोजगारी के मामले में बिहार को कौन सा स्थान मिला है? तीसरा। राज्य के सरकारी औद्योगिक प्रशिक्षण संस्थाओं को सेंटर ऑफ एक्सीलेंस के रूप में उन्नयन करते हुए हेतु राज्य के श्रम संसाधन विभाग ने किस कंपनी के साथ समझौता किया है? तो टाटा टेक्नोलॉजी के साथ। बिहार में टीबी मरीजों के परिजनों को भी टीबी रोधी दवा दी जाएगी। इस अभियान की शुरुआत कितने जिलों में की जाएगी? ग्यारह में। बिहार में बाल तस्करी और बच्चों को पलायन रोकने के लिए राज्य में एक मानक संचालन प्रक्रिया तय किया जाएगा। तो यूनिसेफ की मदद से राज्य की कौन सी संस्थान इस पर रिसर्च कर रही है? तो ये चाणक्य राष्ट्रीय विधि विश्वविद्यालय, सी है इसका आंसर। भारत सरकार के द्वारा जारी आर्थिक सर्वेक्षण रिपोर्ट 2021-22 के अनुसार बिहार में सालाना प्रति व्यक्ति आय कितने रुपए की बढ़ोतरी हुई है?
बारह सौ इक्कीस रुपये की बढ़ोतरी हुई है। प्रधानमंत्री आवास योजना को पूरा करने में बिहार को देश में कौन सा स्थान मिला है? तो ये तीसरा स्थान मिला है। नीति आयोग द्वारा दिसंबर 2021 महीने का आकांक्षी जिलों का रैंकिंग जारी किया गया है, जिसमें बिहार को कौन सा जिला शिक्षा के क्षेत्र में शीर्ष पर आया है? तो ये हो जाएगा आपका मुजफ्फरपुर। विधानसभा शताब्दी स्मृति स्तंभ का उद्घाटन किसके द्वारा किया गया है? नरेंद्र मोदी के द्वारा। बिहार के किस जिला में केवड़िया के अंकोर वाट, कंबोडिया के अंकोर वाट मंदिर से लगभग 220 फुट ऊंचा विराट रामायण मंदिर का निर्माण किया जा रहा है? पूर्वी चंपारण में किया जा रहा है। बिहार के किस जिला में केंद्र सरकार की सहायता से अक्षय ऊर्जा भवन का निर्माण किया जा रहा है, जहां एनर्जी कंजर्वेशन कोड के बारे में जानकारी मिलेगी? ये पटना में किया जा रहा है। बिहार के किस कृषि विश्वविद्यालय के द्वारा रंगीन फूलगोभी की प्रजाति की शुरुआत की गई है? तो ये राजेंद्र राजेंद्र कृषि कृषि विश्वविद्यालय समस्तीपुर। केंद्र सरकार ने किस जिला के वाटर टेस्टिंग लैब को राष्ट्रीय स्तर की मान्यता प्रदान की गई है? तो ये भागलपुर में। किस जिले के राकेश रंजन को राष्ट्रपति पदक के लिए चुना गया है? ये पूर्णिया। रेल बजट में इस बार पटना को कितने वंदे भारत ट्रेन की सौगात मिली है? दो। हाल ही में प्रसिद्ध पुस्तक ऑपरेशन खुकरी का हिंदी संस्करण का विमोचन किसके द्वारा किया गया है? तारकिशोर प्रसाद। बिहार के कितने जिलों में पर्यटन केंद्र खोलने की घोषणा की गई है? तो ये अड़तीस जिलों में है। किस जिला के नवीनगर में पाँच सौ उनसठ मेगावाट की बिजली उत्पादन की यूनिट तैयार की गई है? तो ये औरंगाबाद में तैयार की गई है। बिहार के किस महिला को ग्लोबल स्कॉलर अवार्ड के लिए चुना गया है? ये है अंजलि यादव। बिहार के किस भाषा के साहित्यकार लिली रे का निधन हो गया? तो ये मैथिली के। बिहार निवासी मनन कुमार मिश्र लगातार छठी बार काउंसिल ऑफ इंडिया बीसीआई के चेयरमैन चुने गए हैं। तो ये बिहार के किस जिला के निवासी हैं? तो ये है गोपालगंज के। हाल ही में लॉन्च की गई हिट कोविड एप्लीकेशन किसके द्वारा तैयार की गई थी? बेल्ट्रॉन के द्वारा। बिहार के किस छात्र को गूगल के द्वारा हॉल ऑफ फेम से सम्मानित किया गया है? ऋतुराज चौधरी को। 26 जनवरी 2022 को आयोजित गणतंत्र दिवस में किस विभाग की झांसी को झांकी को प्रथम स्थान मिला है? तो ये बिहार शिक्षा परिषद, सॉरी, बिहार शिक्षा परियोजना परिषद को। बिहार के सड़कों के नेटवर्क में कितने प्रतिशत का विस्तार हुआ है? आठ परसेंट। बिहार के ग्रामीण इलाकों में डिजिटल सेवाओं की पहुंच आसान बनाने के लिए भारतीय रेलवे के द्वारा राज्य में कितने डाटा सेंटर की जाएगी? तो ये हो जाएगा आठ। किस चीज़ को की होम डिलीवरी के लिए जल का फल डॉट कॉम नामक एक नई वेबसाइट और मोबाइल एप्लीकेशन बनाया गया है? तो ये हो जाएगा मछली। देश में पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप मोड में सौ सैनिक स्कूल खोले जाएंगे। इनमें बिहार के कितने स्कूल खोले जाएंगे बिहार में? तो नौ खोले जाएंगे। केंद्र सरकार के द्वारा कैमूरांचल को बिहार का दूसरा टाइगर रिजर्व के रूप में घोषित किया गया है। बिहार के किस जिला में फैला हुआ है? तो ये हो जाएगा कैमूर और रोहतास में। बिहार के मुजफ्फरपुर जिला के बाद बिहार का दूसरा कंटेनर केबिन आधारित पीएसएस किस जिला में शुरू किया गया है? ये पटना में। किस पर्यटन स्थल पर राज्य का पहला व्याख्यान केंद्र बनकर तैयार हो गया है? तो ये है जू सफारी राजगीर में। केंद्र सरकार की महत्वाकांक्षी जलमार्ग परियोजना के तहत बिहार का कौन सा शहर पहली बार अंतर्राष्ट्रीय जलमार्ग से जुड़ गया है? तो ये पटना है। पटना हाईकोर्ट में मुकदमों की सुनवाई को किस सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर लाइव किया गया है? तो ये है यूट्यूब। नेक्स्ट है, दिल्ली में आयोजित डायटेम मिसेज इंडिया प्रतियोगिता में बिहार की किस महिला को गुडविल अचीवर अवार्ड से सम्मानित किया गया है? तो ये हो जाएगा आरती सुमन चौधरी। महिला स्वाभिमान विशेष शस्त्र बल का मुख्यालय बिहार के किस जिले में है? तो ये पश्चिम चंपारण में है। डेडिकेटेड फ्रंट कॉरिडोर पर रेलवे संचालन के लिए बिहार के किस जिला में हाई स्पीड इंजन का निर्माण किया जा रहा है? तो ये डी हो जाएगा मधेपुरा। बिहार के कितने साइकिलिंग खिलाड़ी का चयन खेलो इंडिया कार्यक्रम के तहत किया गया है? चार। हाल ही में बिहार के सबौर कृषि विश्वविद्यालय के द्वारा सबौर वन नामक किस सब्जी के उन्नत किस्म का है? तो ये परवल का है, किस्म का इलाज किया है परवल का। तो बिहार के किस व्यक्ति को राष्ट्रीय प्रेरणा दूत अवार्ड से सम्मानित किया गया है? तो ये आदित्य कुमार को। हाल ही में बिहार के किस जिला में स्थित उदयगिरी पर्वत श्रृंखला में दो प्राचीन गुफाएं मिली हैं? नालंदा में। बिहार के किस जिला में राज्य का तैरता हुआ सौर पावर प्लांट तैयार हुआ है बनकर? तो ये हो जाएगा बेगूसराय में। नेक्स्ट देखते हैं, बिहार के किस जिला में हाइड्रोपोनिक्स के विधि से खेती की शुरुआत की गई है? तो ये है भोजपुर। जमुई की विधायक श्रेयसी सिंह ने पंजाब के पटियाला में आयोजित चौंसठवीं नेशनल शूटिंग चैंपियनशिप में कौन सा पदक जीता है? स्वर्ण पदक जीता है। ठीक है,
तो इसका फर्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है बताना है। तो फर्स्ट है इसमें बिहार के मधुबनी जिले के जगदीश प्रसाद मंडल को मैथिली भाषा के लिए साहित्य अकादमी पुरस्कार 2021 सम्मानित किया गया, तो ये बिल्कुल सही है।
उनको यह पुरस्कार उनके उपन्यास पंगु के लिए दिया गया है। तो दोनों ही कथन यहाँ पे सही है, सी है इसका आंसर, वन का सी है। बिहार सरकार द्वारा किस वर्ष तक विद्यालय शिक्षा में शत प्रतिशत सकल नामांकन अनुपात हासिल करने का लक्ष्य रखा गया है? तो ये 2030 तक रखा गया है, 2030 तक। बिहार बजट 2022-23 के अनुसार राज्य के कितने शहरों को मॉडल टाउन के रूप में विकसित किया गया है? तो ये हो जाएगा छह शहरों को। कौन कौन? मुजफ्फरपुर, बिहार शरीफ, मुंगेर, सुपौल, बोधगया और राजगीर, ये सभी, ठीक है, ए है इसका आंसर। नेक्स्ट है नेशनल क्राइम रिकॉर्ड ब्यूरो 2000 द्वारा जारी 2020 के आंकड़ों के अनुसार देश में अपराध के मामले में बिहार किस स्थान पे है? तो बिहार यहाँ पे 25वें स्थान पे है, 25वें स्थान पे। बजट 2022-23 के अनुसार बिहार में रह पहले चरण के, ये देखिए फिर से देख लीजिए, बजट 2022-23 के अनुसार बिहार में पहले चरण के अंतर्गत किन तीन जिलों में मेगा स्किल सेंटर खोले जाएंगे? तो ये किन तीन जिलों में है? पटना, नालंदा और दरभंगा में खोले जाएंगे। पटना, नालंदा, दरभंगा। हाल ही में बिहार के नए सूचना आयुक्त कौन बने हैं? तो ये फूलचंद्र चौधरी और त्रिपुरारी शरण दोनों बने हैं। डी है इसका आंसर। नेक्स्ट देखते हैं, हाल ही में किस राजस्थानी लेखिका को हम यहाँ थे उपन्यास के लिए बिहारी पुरस्कार 2021 से सम्मानित किया गया है? तो ये मधु कंकरिया को, मधु कंकरिया को। हाल ही में किसान आंदोलन के जनक स्वामी सहजानंद सरस्वती की कौन सी जयंती मनाई गई है? तो ये 133वीं जयंती मनाई गई है। मार्च 2022 में पटना ज्ञान भवन में संपन्न हुए बसंत उत्सव महिला उद्यमी मेले में किस महिला को सफल उद्यमी का पहला पुरस्कार दिया गया है? तो ये वहीदा अहमद को दिया गया है, वहीदा अहमद। पटना में आयोजित राज्य स्तरीय डाक टिकट प्रदर्शनी बिहार डिजीपेक्स 2022 में बिहार के किस प्रसिद्ध जीआई टैग उत्पाद पर विशेष आवरण का विमोचन किया गया है? तो ये मगही पान, ठीक है, मगही पान। मुंबई के नेहरू सेंटर में आयोजित एग्रो और वर्ल्ड जैविक एक्सपो 2022 में किस राज्य के जैविक उत्पादों को विशिष्ट पुरस्कार प्रदान किया गया है? तो यह बिहार है। हाल ही में कर्नाटक के मैंगलोर में खोली गई, सॉरी खेली गई सड़सठवीं सीनियर राष्ट्रीय वर्ल्ड बैडमिंटन चैंपियनशिप में बिहार को कौन सा स्थान मिला है? तो बिहार को मिला है तीसरा। नेक्स्ट देखते हैं, बिहार की पहली नदी जोड़ो परियोजना के तहत वर्ष 2022 में किन दो नदियों को जोड़ा जाएगा? तो ये बूढ़ी गंडक और बागमती को जोड़ा जाएगा। अप्रैल 2021 से जनवरी 2022 तक के बीच निर्यात के मामले में सभी राज्यों की सूची में बिहार को कौन सा स्थान मिला है? तो बिहार को बाईसवां स्थान मिला है, बाईसवां। पटना नगर निगम द्वारा निःशुल्क पार्किंग सुविधा उपलब्ध कराने के लिए किस ऐप को लॉन्च किया गया है? तो ये स्वच्छता ऐप को लॉन्च किया गया है। वाणिज्य मंत्रालय द्वारा जारी सूची के मुताबिक बिहार के सबसे ज़्यादा निर्यात करने वाले जिले में शीर्ष स्थान पर कौन है? तो शीर्ष स्थान पे बेगूसराय है, बेगूसराय। हाल ही में जारी घोषणा के अनुसार बिहार देश का कौन सा राज्य होगा जहां लोगों को डिजिटाइज्ड भूमि संबंधी दस्तावेजों को घर पर ही हासिल करने की सुविधा मिलेगी? तो ये पहला है। सैंपल रजिस्ट्रेशन सर्वे द्वारा हाल ही में जारी रिपोर्ट के अनुसार 2017 से 19 में बिहार में मातृ मृत्यु दर क्या थी? तो ये हो जाएगा आपका 130, ठीक है, 130 मातृ मृत्यु दर जो है 2017 से 19 के बीच है। नेक्स्ट है सैंपल रजिस्ट्रेशन सर्वे की रिपोर्ट के अनुसार बिहार में शिशु मृत्यु दर 2019 में प्रति हजार जीवित जन्मों पर कितना है? तो ये हो जाएगा 29 है, ठीक है, 29 है। हाल ही में समाज सेवी अमित कुमार पासवान को 2022 का भीमराव अंबेडकर राष्ट्रीय पुरस्कार से सम्मानित किया गया। तो बिहार के किस जिले के ये रहने वाले हैं? तो ये हो जाएगा नालंदा के। बिहार राज्य के जल संसाधन विभाग ने राज्य में तटबंदी और नदियों से संबंधित आंकड़ों के बेहतर प्रबंधन के लिए एक नया सिस्टम विकसित किया है, जिसे क्या नाम दिया गया है? इसे नाम दिया गया है बीम्स, बीम्स। नेक्स्ट है हाल ही में मिस ट्रांस क्वीन इंडिया की ब्रांड एम्बेसडर बनने वाली भारत की पहली ट्रांसजेंडर कौन बनी है? तो ये नव्या सिंह बनी है, नव्या सिंह। मधुबनी जिले के किसी व्यक्ति को अमेरिकी राष्ट्रपति जो बिडेन ने कोविड नाइन्टीन रिस्पांस कोऑर्डिनेटर नियुक्त किया है? तो ये डॉक्टर आशीष कुमार झा को, आशीष कुमार झा को। हाल ही में मनोहर कुमार को बिहार चेंज मेकर अवार्ड 2022 से सम्मानित किया गया है। तो ये किस जिले के निवासी हैं? भोजपुर के हैं। नशा मुक्त बिहार को बढ़ावा देने के लिए हाफ मैराथन आयोजन किस जिले में किया गया? हाफ मैराथन तो ये पटना में किया गया, ठीक है, पटना में। नेक्स्ट देखते हैं, इसमें से किस इंजीनियरिंग संस्थान ने देश में पहली बार सूटकेस इन्वर्टर विकसित किया है? तो ये आपका हो जाएगा आईआईटी पटना, आईआईटी पटना है। नेक्स्ट है, जीएसआई की रिपोर्ट के आधार पर सरकार के अनुसार देश का 44% सोना बिहार के किस जिले में है?
जहां 223 मिलियन टन स्वर्ण भंडार होने का अनुमान है? तो ये जमुई में है। हाल ही में खबरों में रहा ओढ़नी डैम बिहार के किस जिले में स्थित है? तो ये आपका हो जाएगा बांका जिले में स्थित है, बांका जिले में। कोसी नदी के किनारे स्थित गुवारी डी अपने दामन में हजारों साल पहले का पुरातात्विक अवशेष समेटे हुए है। तो ये किस जिले में स्थित है? तो ये है भागलपुर में, ठीक है, भागलपुर। राज्य में पर्यटन को बढ़ावा देने के उद्देश्य से किस जिले में स्थित मंदार पर्वत को 50 करोड़ की लागत से मोर अभ्यारण्य क्षेत्र बनाने की पहल शुरू की गई है? तो ये हो जाएगा बांका में, ठीक है, बांका में। इनमें से कौन सा कथन सत्य है? तो ये देख लीजिए, कैबिनेट की मंजूरी के बाद बिहार में कुल नगर निकायों की संख्या दो सौ तिरसठ हो गई है, तो ये सही है। इसके बाद बिहार में नगर निगमों की संख्या 19 हो गई है, ये भी सही है। इसके बाद बिहार में नगर परिषदों की संख्या नवासी और नगर पंचायतों की संख्या 155 हो गई है। तो दोनों इसमें तीनों ही कथन सत्य है, ए बी सी तीनों कथन यहाँ पे सत्य हैं। नेक्स्ट देखते हैं, बिहार में पुलिस एम्बुलेंस एवं फायर ब्रिगेड के लिए एक ही इमरजेंसी नंबर जारी किया गया है, तो ये नंबर कौन सा है? तो ये नंबर है 112, ठीक है। बिहार के किस सदर अस्पताल में राज्य का पहला डीएनबी प्रशिक्षण संस्थान खोला जाएगा? तो ये मोतिहारी सदर अस्पताल में, मोतिहारी सदर अस्पताल में। नेक्स्ट है, जनवरी 2022 में न्यायमूर्ति संजीव प्रकाश वर्मा ने पटना हाईकोर्ट के जज के रूप में शपथ ग्रहण किया है, तो इस संबंध में कौन सा कथन सत्य है? तो ये है डी, सभी कथन सत्य हैं। ये रा, राजस्थान हाई कोर्ट से स्थानांतरित होकर पटना हाई कोर्ट आए हैं। इनके पद धारण के बाद पटना हाई कोर्ट में जजों की संख्या 26 हो गई है और स्वीकृत पदों की संख्या कितनी है? तिरपन, तिरपन है, 53 है, लेकिन अभी कितना हो गया है? 26 है अभी। वर्तमान में पटना हाई कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश जो है संजय करोल हैं, संजय करोल। जनवरी 2022 में किस राज्य सरकार ने घोषणा किया है कि सरकारी भवनों के निर्माण में फ्लाई ऐश से बनी ईंटों का उपयोग किया जाएगा? तो ये आपका हो जाएगा बिहार। 9 जनवरी 2022 को पटना कॉलेज का कौन सा दिवस मनाया गया? तो ये मनाया गया है 160वां दिवस, 160वां दिवस। नेक्स्ट है, राज्य सरकार ने बिहार नगरपालिका संशोधन अध्यादेश 2022 अधिसूचित कर नगर निकायों में महापौर और उप महापौर या अध्यक्ष उपाध्यक्ष के निर्वाचन की नई प्रणाली लागू की है। इसके तहत इनका चुनाव अब किनके द्वारा किया जाएगा? तो ये अब जनता द्वारा प्रत्यक्ष रूप से किया जाएगा, जनता द्वारा प्रत्यक्ष रूप से किया जाएगा। हाल ही में बिहार के किस जिले में रेल सुरंग ईमान दिया किया जा रहा है?
तो ये किस जिले में है? मुंगेर में। सरकारी औद्योगिक प्रशिक्षण संस्थानों को सेंटर ऑफ एक्सीलेंस के रूप में विकसित करने के लिए बिहार सरकार ने किस संस्था के साथ समझौता किया है? तो ये टाटा टेक के साथ, ठीक है, टाटा टेक के साथ। हाल ही में बिहार के समस्तीपुर जिले से संबंधित किस योग प्रशिक्षक को राष्ट्रीय प्रेरणा दूत पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? तो यह है मोनालिसा सिंह को, मोनालिसा को। हाल ही में बिहार में सरकार ने किस तिथि को शहीद दिवस के रूप में मनाने की घोषणा की है? तो ये पंद्रह फरवरी को, ठीक है, पंद्रह फरवरी को। बिहार के किस जिले में सुखेत मॉडल गोबर के बदले गैस योजना पर आधारित डाक टिकट जारी किया गया है? तो ये मधुबनी में किया गया है। बिहार के किस जिले में इस साइक्लोपियन दीवार को, साइक्लोपियन दीवार है, इसको यूनेस्को हेरिटेज साइट में शामिल करने का विचार किया गया है? तो ये नालंदा में है, साइक्लोपियन दीवार नालंदा। बिहार से चोरी हुई बारह सौ वर्ष पुरानी भगवान और लोकितेश्वर भगवान बुद्ध की मूर्ति को किस देश से वापस लाने का निर्णय किया गया है? तो ये इटली से, इटली से लाया जाएगा। बिहार संग्रहालय का महानिदेशक किसे नियुक्त किया गया है? ये अंजनी कुमार सिंह को नियुक्त किया गया है। बिहार के निम्न में से किस जिले में वनावरण का प्रतिशत सबसे कम है बताना है? तो ये शेखपुरा में है। बिहार का वित्तीय वर्ष दो हज़ार बाईस तेईस का कुल व्यय बजट का अनुमान बताना है कितना है? तो ये हो जाएगा आपका दो लाख सैंतीस हजार छः सौ इक्यानवे पॉइंट एक नौ करोड़ रुपए है। बी है इसका आंसर। बिहार आर्थिक सर्वेक्षण दो हज़ार इक्कीस बाईस के अनुसार बीस इक्कीस में बिहार का सकल राज्य घरेलू उत्पाद वर्तमान मूल्य पे बताना है, ठीक है। एक वर्तमान मूल्य होता है, एक स्तर मूल्य पे। तो ये वर्तमान मूल्य पे कितना है? वर्तमान मूल्य पे छः सौ अट्ठारह पॉइंट सिक्स थ्री हजार करोड़ रुपए है। बिहार आर्थिक सर्वेक्षण दो हज़ार इक्कीस बाईस के अनुसार बिहार के किस जिले में वर्ष दो हज़ार उन्नीस बीस में प्रति व्यक्ति सकल जिला घरेलू उत्पाद सबसे कम था? तो ये हो जाएगा शिवहर जिले में, ठीक है, शिवहर में। बिहार आर्थिक सर्वेक्षण दो हज़ार इक्कीस बाईस के अनुसार दो हज़ार बीस इक्कीस में राज्य में खाद्यान्नों का कुल उत्पादन अनुमानित था, तो ये हो जाएगा सत्रह पॉइंट नौ पाँच लाख टन था, ठीक है, सत्रह पॉइंट नौ पाँच लाख टन। चलिए अब सेट नंबर टू देखते हैं। तो बिहार का पहला एवं देश का दूसरा वानिकी कॉलेज किस जिले में बनाया जा रहा है? तो ये मुंगेर में बनाया जा रहा है। बिहार सरकार के जल संसाधन विभाग द्वारा विभिन्न परियोजनाओं की जांच के लिए किस ऐप को लॉन्च किया गया है? तो ये दृष्टि ऐप को लॉन्च किया गया है। हाल ही में बिहार के किस अभिनेता को दादा साहब फाल्के इंटरनेशनल अवार्ड 2022 में वेब सीरीज में सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का पुरस्कार दिया गया है? तो ये आप लोग जानते ही होंगे मनोज बाजपेयी को, ठीक है, मनोज बाजपेयी को। हाल ही में मधुबनी जिले के किस व्यक्ति को मैथिली उपन्यास पंगु के लिए साहित्य अकादमी पुरस्कार 2021 प्रदान किए जाने की घोषणा की है? तो ये हो जाएगा आपका जगदीश प्रसाद मंडल को, ठीक है, जगदीश प्रसाद मंडल। बिहार का कौन सा क्रिकेटर प्रथम श्रेणी क्रिकेट में तिहरा शतक लगाने वाला दुनिया का पहला खिलाड़ी बन गया है? तो ये सकीबुल गनी, सकीबुल गनी। हाल ही में बिहार के किस स्थान पर जू सफारी की शुरुआत की गई है? तो ये आपका हो जाएगा राजगीर, ठीक है, राजगीर में। हाल ही में बिहार खादी के ब्रांड एम्बेसडर बने हैं, तो ये कौन बने हैं? मनोज तिवारी। हाल ही में बिहार के किस जिले में हाइड्रोपोनिक पद्धति पर आधारित खेती, बिना मिट्टी की खेती की शुरुआत की गई है? तो ये भोजपुर में किया गया है, भोजपुर में। बिहार के सारण में राष्ट्रीय जलमार्ग वन पर निर्मित कालूघाट इंटर मॉडल टर्मिनल की आधारशिला किसने रखी है? तो ये हो जाएगा ए सर्वानंद सोनोवाल ने, ठीक है। बिहार के किस जिले में दुनिया के सबसे ऊंचे रामायण मंदिर विराट रामायण मंदिर का निर्माण किया जा रहा है? तो ये पूर्वी चंपारण में किया जा रहा है, पूर्वी चंपारण में। केंद्रीय बजट 2022-23 के अनुसार पटना में कितने वंदे भारत ट्रेनों की शुरुआत की जाएगी? तो ये, ये हो जाएगा दो, दो वंदे भारत की शुरुआत की जाएगी। नेक्स्ट देखते हैं, हाल ही में बिहार के किस व्यक्ति को डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन शिक्षक उत्कृष्टता पुरस्कार 2021 से सम्मानित किया गया है? तो ये प्रोफेसर तुषारिका सिन्हा को। नेक्स्ट है, 17 फरवरी 2022 को बिहार विधानमंडल दल के सदस्यों के लिए आयोजित प्रबोधन कार्यक्रम का उद्घाटन किसने किया है? तो ये ओम बिरला ने। बिहार कृषि विश्वविद्यालय सबौर द्वारा किस फसल की प्रजाति से संबंधित बीज सबौर वन विकसित किया गया है? तो ये मखाना, ठीक है, मखाना। नेक्स्ट है, बिहार के किस जिले में मुख्यमंत्री नीतीश कुमार तथा केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी ने श्री कृष्ण सेतु पुल का उद्घाटन किया गया है? तो ये मुंगेर। पेपरलेस व्यवस्था के तहत ई ऑफिस प्रणाली लागू करने वाला बिहार का पहला कलेक्ट्रेट कौन बन गया है? तो ये बन गया है सहरसा, ठीक है, सहरसा बन गया है। हाल ही में कृषि नेटवर्क ऐप ने किस अभिनेता को अपना ब्रांड एम्बेसडर चुना है? तो ये पंकज त्रिपाठी को। हाल ही में मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने किस जिले में अमर शहीदों की मूर्ति का अनावरण किया है? तो ये मुंगेर में किया है। 14 से 18 फरवरी तक पटना रेलवे स्टेशन पर वित्तीय साक्षरता सप्ताह कार्यक्रम का आयोजन किसके द्वारा किया गया? तो ये भारतीय रिजर्व बैंक के द्वारा। बिहार के किस जिले में माता सीता की सबसे ऊंची प्रतिमा स्थापित की गई है? तो ये सीतामढ़ी में की गई है, सीतामढ़ी में। दो सौ मीटर ऊंची है। बिहार के किस जिले में पर्यटन को बढ़ावा देने के लिए अर्बन मिथिला हाट का निर्माण किया जा रहा है? तो ये आपका हो जाएगा मधुबनी में। 31 जनवरी से 6 फरवरी तक बिहार के किस जिले में आज़ादी के 75 में अमृत महोत्सव कार्यक्रम के अंतर्गत श्रमिकों की आय सृजन के विषय पर किसान संगोष्ठी का आयोजन किया गया है? तो ये आपका हो जाएगा कैमूर में, ठीक है, कैमूर भभुआ में किया गया है। बिहार सरकार के किस योजना के तर्ज पर केंद्र सरकार ने स्माइल योजना की शुरुआत की है? स्माइल, तो ये शिक्षा भिक्षावृत्ति निवारण कार्यक्रम, भिक्षावृत्ति निवारण कार्यक्रम। थारू जनजाति के लिए अलग बटालियन का गठन करने वाला पहला राज्य बिहार बन गया है। नेक्स्ट देखते हैं, हाल ही में बिहार के किस जिले में कोसी सफारी की शुरुआत की गई है? तो ये आपका हो जाएगा सुपौल में। फरवरी 2022 में बिहार सरकार ने राज्य में सूक्ष्म लघु एवं मध्यम उद्योगों को बढ़ावा देने के लिए किस संस्था के साथ समझौता किया है? तो ये आपका हो जाएगा सिडबी के साथ, सिडबी के साथ। पटना के किस अभिनेता व निर्देशक को Dada Saheb Phalke Indian television award से सम्मानित किया गया है? तो ये दीप श्रेष्ठ को। नेक्स्ट है, हाल ही में जारी एयरपोर्ट सर्विस क्वालिटी सर्वे के अनुसार विश्व के 200 चुनिंदा हवाई अड्डे में बिहार का कौन सा हवाई अड्डा शामिल है? तो ये हो जाएगा पटना। बिहार की पहली आवासीय स्पोर्ट्स एकेडमी अल्फा का निर्माण किस जिले में किया गया है? तो ये पटना जिले में किया गया है, पटना में। पीएम मित्र योजना के तहत बिहार के किस जिले में 1.719 एकड़ पर टेक्सटाइल पार्क का निर्माण किया गया है? तो ये हो जाएगा पश्चिमी चंपारण में। बिहार विकास मिशन द्वारा जारी रिपोर्ट के अनुसार शहरों में नल जल कनेक्शन देने के मामले में किस जिले को प्रथम स्थान प्राप्त हुआ है? तो ये हो जाएगा जहानाबाद। फरवरी 2022 में जारी रिपोर्ट के अनुसार ग्रामीण क्षेत्रों में नल जल कनेक्शन देने के मामले में किस जिले को प्रथम स्थान प्राप्त हुआ है? तो ये बांका को हुआ है, बांका। बिहार के किस जिले में देश का सबसे बड़ा फूड पार्क बनाया जाएगा? तो ये हो जाएगा मुजफ्फरपुर। बिहार में महिला स्वाभिमान बल का मुख्यालय कहाँ स्थापित किया जाएगा? तो ये हो जाएगा सी वाल्मीकि, वाल्मीकि नगर, ठीक है। बिहार के किस जिले में साहित्य सम्मेलन में रोगोपचार योग केंद्र, रोग उपचार योग केंद्र का स्थापना किया गया है? तो ये हो जाएगा पटना में। हाल ही में बिहार की प्रसिद्ध मैथिली साहित्यकार लिली रे का निधन हो गया, तो उसे उन्हें जो है किस उपन्यास के लिए उन्नीस सौ बयासी में साहित्य अकादमी पुरस्कार दिया गया था? तो ये मरीचिका के लिए दिया गया था, मरीचिका। बिहार के किस जिले में स्थित धार्मिक स्थल पुनौरा धाम को पर्यटन मंत्रालय की प्रसाद योजना में शामिल किया गया है? तो ये हो जाएगा सीतामढ़ी। बिहार सरकार ने सोलर रूफटॉप योजना के तहत सोलर प्लेट लगाने के लिए उपभोक्ताओं को कितने प्रतिशत सब्सिडी देने की घोषणा की है? तो ये हो जाएगा आपका चालीस परसेंट, ठीक है, सी है इसका चालीस परसेंट। निम्न में से कौन सा न्यायालय यूट्यूब पर मुकदमों की सुनवाई करने वाला देश का पांचवा न्यायालय होगा? तो देश का ये पांचवा न्यायालय है पटना उच्च न्यायालय। हाल ही में बिहार के किस व्यक्ति को बार काउंसिल ऑफ इंडिया का बीसीआई का चेयरमैन नियुक्त किया गया है? तो ये मनन कुमार मिश्रा को, मनन कुमार मिश्रा को। बिहार उद्यमिता सम्मेलन 2021 के दौरान किसे बिहार विभूति सम्मान से सम्मानित किया गया है? तो ये रोहित कुमार को। फरवरी 2022 में बिहार के किस जिले में बिहार के स्वास्थ्य मंत्री मंगल पांडे ने होमी भाभा कैंसर अस्पताल एवं अनुसंधान केंद्र का उद्घाटन किया है? तो ये मुजफ्फरपुर में। हाल ही में बिहार के किस क्रिकेटर को मुंबई इंडियंस ने सबसे महंगे खिलाड़ी के रूप में खरीदा है? तो ये ईशान किशन ने। बिहार के जैविक मिशन के तहत किस जिले के कृषि कार्यालय परिसर में जैविक सब्जियों का आउटलेट खोला गया है? तो ये हो जाएगा पटना में, ठीक है, पटना में। नेक्स्ट देखते हैं, बिहार के किस जिले में मिथिला चित्रकला संस्थान और मिथिला ललित संग्रहालय कला भवन का निर्माण किया गया है? तो ये हो जाएगा मधुबनी में, ठीक है, मधुबनी में। नेक्स्ट देखते हैं, हाल ही में बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार का प्रधान सचिव किसे नियुक्त किया गया है? तो डॉक्टर एस सिद्धार्थ को। बिहार की तिलावे नदी को पुनर्जीवित करने की योजना बनाई जा रही है, तो ये किसकी सहायक नदी है बताना है? तो ये कोसी की सहायक नदी है। अना वनावरण के प्रतिशत की दृष्टि से बिहार के निम्नलिखित जिलों की सही अवरोही क्रम बताना है, तो ये बी है, कैमूर है, फिर जमुई है, फिर नवादा है और फिर मुंगेर है। आत्मनिर्भर बिहार के सात निश्चय टू जो 2020 से 25 के लिए चलाया गया है, इसके अंतर्गत वित्तीय वर्ष 2021-22 में विभिन्न विभागों के अंतर्गत कुल बजट बताना है। बजट का प्रावधान है पाँच हजार करोड़ रुपए। बिहार आर्थिक सर्वेक्षण 2021-22 के अनुसार वर्ष 2019-20 में प्रति व्यक्ति सकल जिला घरेलू उत्पाद के संबंध में बिहार का कौन सा जिला शीर्ष पर है? तो ये पटना है, ठीक है, पटना। तो ये सेट टू आपका कंप्लीट हो गया।
सेट थ्री देखते हैं, बिहार का पहला मॉडल फ्लोरिकल्चर सेंटर कहाँ स्थापित किया जाएगा? तो ये आपका हो जाएगा भागन बिघा बिहार शरीफ में। केंद्रीय जल शक्ति मंत्रालय के द्वारा घोषित राष्ट्रीय जल पुरस्कार 2020 में पूर्वी क्षेत्र में बिहार के किस जिले को सर्वश्रेष्ठ जिला का पुरस्कार दिया गया? तो ये हो जाएगा पूर्वी चंपारण। नेक्स्ट देखते हैं, बिहार के पूर्व मंत्री हरि नारायण सिंह का निधन हो गया, इनके संबंध में कौन सा कथन सत्य है? तो इसमें डी हो जाएगा, इनके संबंध में सारे कथन सत्य हैं। उनका संबंध जो है राष्ट्रीय जनता दल से था और वह उन्नीस सौ पचासी से नब्बे तक जगदीशपुर भोजपुर से विधायक और मंत्री रहे। उन्हें वित्त राज्य मंत्री बनाया गया था। चलिए अब आगे देखते हैं, बिहार के नए मुख्य सचिव के रूप में किसे नियुक्त किया गया? तो ये आमिर सुबहानी को, आमिर सुबहानी को। नेक्स्ट है, बिहार शिक्षा परियोजना के द्वारा जारी निर्देश के अनुसार उच्च विद्यालय की छात्राएं किस अखबार का प्रकाशन करेंगी? तो ये दीवार अखबार, ठीक है, दीवार अखबार। भारत का तीसरा राष्ट्रीय खाद्य तकनीक उद्यमिता एवं प्रबंधन संस्थान किस राज्य में खोला जाएगा? तो ये हो जाएगा बिहार में खोला जाएगा। 1.6 मेगावाट क्षमता वाला बिहार का पहला फ्लोटिंग सोलर प्लांट किस जिले में स्थापित किया गया? तो ये हो जाएगा दरभंगा में। हैदराबाद में आयोजित पांचवी अंतर्राष्ट्रीय सस्य विज्ञान कांग्रेस में सस्य विज्ञान का फेलो पुरस्कार किसे दिया गया? तो ये हो जाएगा आपका अनिल कुमार, डॉक्टर अनिल कुमार को। वाल्मीकि नगर के बाद बिहार का दूसरा टाइगर रिजर्व किस जिले में बनाया जा रहा है? तो ये हो जाएगा कैमूर में बनाया जा रहा है, कैमूर में, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं, महिलाओं को सस्ती दरों पर इलेक्ट्रिक दो पहिया वाहन खरीदने के लिए निम्न में से किस बैंक द्वारा ई नारी शक्ति ऋण योजना की शुरुआत की गई है? तो ये किया गया है दक्षिण बिहार ग्रामीण बैंक के द्वारा। राज्य सरकार के ग्रामीण विकास विभाग के तहत चल रहे किस योजना को स्कॉच संस्थान ने वित्तीय वर्ष दो हज़ार इक्कीस बाईस के लिए रजत पुरस्कार प्रदान किया है? तो यह है मुख्यमंत्री ग्राम संपर्क योजना। नेक्स्ट है, बिहार में इको टूरिज्म के तहत कितने पर्यटन स्थल विकसित किए जाएंगे? तो यह आपका हो जाएगा आठ। बिहार का पहला बैम्बू गार्डन कहाँ बनाया जाएगा? तो ये महाबोधि कन्वेंशन सेंटर परिसर बोध गया में बनाया जाएगा। ये है इसका आंसर। बिहार के नेक्स्ट देखते हैं अब, बिहार के वैशाली जिले के प्रमोद भगत को किस राज्य के कोटे से पद्मश्री 2022 सम्मान से सम्मानित किया गया? ये उड़ीसा, ठीक है। बिहार के किस जिले के ट्रांसजेंडर रेशमा प्रसाद का स्टार्टअप नाच बाजा डॉट कॉम को स्टार्टअप बिहार प्रोग्राम के तहत शामिल किया गया? तो ये पटना, ठीक है, पटना आंसर हो जाएगा। नवंबर 2021 में प्रदर्शन के आधार पर देश भर के आकांक्षी जिलों की रैंकिंग नीति आयोग द्वारा की गई। इसमें पहला स्थान बिहार के किस जिले को प्राप्त हुआ है? तो ये आपका हो जाएगा खगड़िया, ठीक है, खगड़िया का। गणतंत्र दिवस 2022 को गांधी मैदान में आयोजित समारोह में प्रस्तुत आठ झांकियों में किस झांकी को पहला स्थान दिया गया है? तो ये बिहार शिक्षा परियोजना परिषद को, बिहार शिक्षा परियोजना परिषद को। मैथिली भाषा में अंशु बनी पसरी जाए के लिए साहित्य अकादमी युवा पुरस्कार 2021 से किसे सम्मानित किया गया है? तो ये अमित मिश्र को, अमित मिश्र को। बनारस की तर्ज पर बिहार के किस जिले में तैरता हुआ सीएनजी स्टेशन स्थापित किया जाएगा? तो ये आपका हो जाएगा पटना में। कोरोना काल में स्वास्थ्य के क्षेत्र में उत्कृष्ट कार्य के लिए निम्नलिखित में से किसे बिहार श्री सम्मान दिया जाएगा? तो ये डॉक्टर मुकुंद कुमार सिंह को, डॉक्टर मुकुंद कुमार सिंह को। नेक्स्ट है, बिहार राज्य के पिछड़े वर्ग आयोग के अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो ये न्यायमूर्ति संजय कुमार को नियुक्त किया गया है। हाल ही में उपन्यास मैला आंचल जापानी भाषा में दोरोनो सुसो मैला पल्लू नाम से प्रकाशित किया गया। तो इसके लेखक, इसके लेखक हैं, ये हो जाएगा, इसके लेखक हम लोग देखते हैं फणीश्वर नाथ रेणु, ये तो जानते ही थे, मैला आंचल का फणीश्वर नाथ रेणु ही है। हाल ही में किस राज्य का विधान परिषद देश का पहला डिजिटल सदन बन गया है? तो यह हो जाएगा बिहार। बिहार के पहले खाद्य प्रसंस्करण कार्यालय का उद्घाटन केंद्रीय खाद्य प्रसंस्करण उद्योग मंत्री श्री पशुपति कुमार पारस द्वारा किस जिले में? तो यह हो जाएगा पटना में किया गया है, ठीक है, पटना में स्थापित किया गया है। मनिहारी नगर के कन्या मध्य विद्यालय के प्रधानाध्यापक को एजुकेशन आइकन अवार्ड से सम्मानित किया गया है। तो इनका नाम क्या है? विनोद कुमार। किस जिले के गांधी मैदान में नेशनल हैंडलूम एक्सपो मेला का आयोजन किया गया, जिसका उद्घाटन बिहार विधान परिषद के सभापति अवधेश नारायण सिंह ने किया है? तो ये हो जाएगा पटना, ठीक है, ये पटना के गांधी मैदान में किया गया है। बिहार विधानसभा चुनाव 2020 के नतीजों में कौन सुमेलित है बताना है। तो जनता दल यूनाइटेड को तिरालीस सीटें मिली थी, भारतीय जनता पार्टी को चौहत्तर सीटें, राष्ट्रीय जनता दल को पचहत्तर सीटें और कांग्रेस को उन्नीस सीटें मिली थी। ये सभी यहाँ पे सही हैं। बिहार के किस जिले में स्थित हल्दिया जलप्रपात, कटौना पहाड़ी और नरोदह जलप्रपात आदि को इको टूरिज्म के रूप में विकसित किया जा रहा है? तो ये आपका जमुई, जमुई में है हल्दिया जलप्रपात, कटौना पहाड़ी, नरोदह जलप्रपात। नेक्स्ट है 25 दिसंबर 2021 को सुशासन दिवस के अवसर पर गृह मंत्रालय के द्वारा सुशासन सूचकांक जारी किया गया है। तो इसमें ग्रुप बी में बिहार को कौन सा स्थान मिला है? ग्रुप बी में मिला है तो ये हो जाएगा छठा स्थान मिला। केंद्रीय गृह मंत्रालय द्वारा जारी सुशासन सूचकांक 2021 दस सूचकांकों पर आधारित है। इसमें सार्वजनिक अवसंरचना पर और उपयोगिता के क्षेत्र में बिहार को कौन सा स्थान मिला है? पहला स्थान इसमें मिला है बिहार को। पटना मेट्रो के निर्माण के लिए यूरोपीय यूनियन, एशियाई विकास बैंक और जापान सरकार की एजेंसी जाइका कितने करोड़ रुपए तक कर्ज देने के लिए तैयार हो गई है? तो ये आठ हज़ार करोड़ रुपए तक। बिहार विधानसभा के द्वारा तकनीकी सेवा आयोग संशोधन विधेयक पारित किया गया है। इसके तहत कि, किस आयोग के अध्यक्ष का कार्यकाल निर्धारित किया गया? इस आयोग के अध्यक्ष का कार्यकाल कितना निर्धारित किया गया है? तो ये हो जाएगा तीन वर्ष या अधिकतम सत्तर वर्ष की आयु तक। तीन वर्ष या अधिकतम सत्तर वर्ष की आयु तक। संस्थान बीडी गुड प्रोफेशनल एसोसिएशन द्वारा निम्नलिखित में से किसे युवा वैज्ञानिक पुरस्कार 2021 सम्मानित किया गया है? तो ये आपका हो जाएगा ओम प्रकाश गुजेला। हाल ही में जारी की गई घोषणा के अनुसार निम्नलिखित में से किस फसल को खेती पर राज्य सरकार द्वारा 50 परसेंट अनुदान दिया जाएगा? तो ये उपयुक्त सभी है, सहजन, प्याज, चाय और रजनीगंधा, इन सभी पर दिया जाएगा। जल जीवन हरियाली योजना के तहत बिहार के किस जिले में इस धनौती नदी से गाद हटाकर उसे पुनः जीवित किया जा रहा है? तो ये हो जाएगा पूर्वी चंपारण, ठीक है, पूर्वी चंपारण। नीति आयोग एवं स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्रालय द्वारा जारी किया गया है data national family health survey five है ये। इस रिपोर्ट के संबंध में कौन सा कथन सही है? तो यहाँ देखते हैं, प्रजनन दर के मामले में बिहार पहले स्थान पर है और यहाँ टी एफ आर कितना है? थ्री है। रिपोर्ट के अनुसार 2019 से 21 में कुल प्रजनन दर जो है 2.2 से घटकर 2 हो गया है, 2 हो गया है, 2.2 से घटकर 2 हो गया है। रिपोर्ट के अनुसार 2019 से 21 में बिहार में 1000 पुरुषों पर 1090 महिलाएं थीं। तो ये सभी यहाँ पे सही है, उपयुक्त सभी। नेक्स्ट है, अभिनेता मनोज बाजपेयी के जीवन पर आधारित कुछ पाने की जीत, मनोज बाजपेयी पुस्तक के लेखक कौन है? तो ये पीयूष पांडे हैं, ठीक है, पीयूष पांडे। निम्नलिखित में से किस राज्य में होम आइसोलेशन में रह रहे कोरोना संक्रमित मरीजों को स्वास्थ्य विभाग के द्वारा डाक विभाग के सहयोग से घर पर कोरोना के इलाज में जरूरी दवाएँ भेजी जा रही हैं? तो ये भी हो जाएगा बिहार। लेट्स इंस्पायर बिहार या एल आई बी की शुरुआत किस उद्देश्य से की गई है? तो ये आपका हो जाएगा उद्यमिता को बढ़ावा देने के लिए, उद्यमिता को बढ़ावा देने के लिए की गई है। नेक्स्ट देखते हैं, बिहार में कानून व्यवस्था को और बेहतर व ज़रूरत के समय आम लोगों की मदद के लिए गृह विभाग ने किस ऐप को विकसित किया है? तो यह हो जाएगा गृह दर्शन। छात्राओं को सैनिटरी नैपकिन खरीदने हेतु तीन सौ रुपये की आर्थिक सहायता प्रदान करने के लिए किस राज्य सरकार द्वारा मुख्यमंत्री किशोरी स्वास्थ्य योजना की शुरुआत की गई है? तो ये हो जाएगा बिहार के द्वारा, ठीक है, बिहार। बिहार राज्य सरकार की घोषणा के अनुसार ताड़ी के बदले नीरा का व्यवसाय करने के लिए सतत जीविकोपार्जन योजना के तहत कितने रुपए की आर्थिक सहायता दी जाएगी? तो ये हो जाएगा एक लाख रुपए, ठीक है, एक लाख रुपए। कृपाण से घायल हुए तख्त श्री हरिमंदिर जी पटना साहिब के मुख्य ग्रंथि का निधन हो गया। तो इनका नाम क्या है? इनका नाम है भाई राजेंद्र सिंह, ठीक है, भाई राजेंद्र सिंह। किस राज्य सरकार द्वारा नौ जिलों में चलाए जा रहे महादलित, दलित एवं अल्पसंख्यक व पिछड़ा, अति पिछड़ा वर्ग है, ठीक है, अति पिछड़ा वर्ग अक्षर आंचल योजना के तहत कोई बच्चा पीछे नहीं, माता भी झूठ छूटे नहीं, कार्यक्रम को लागू किया गया है सभी जिलों में, तो ये बिहार में लागू किया गया है। अक्षर आंचल योजना के तहत कोई बच्चा पीछे नहीं, माता भी छूटे नहीं योजना बिहार में। निम्न में से कौन सा कथन सत्य है बताना है, तो देखते हैं इसको। बिहार के अर्थशास्त्री एवं एशियन डेवलपमेंट रिसर्च इंस्टीट्यूट के संस्थापक डॉक्टर शैबाल गुप्ता को मरणोपरांत शिक्षा के क्षेत्र में पद्मश्री पुरस्कार 2022 दिया गया है और चिकित्सा के क्षेत्र में सराहनीय कार्य के लिए डॉक्टर दिलीप कुमार सिंह को पद्मश्री सम्मान 2021 दिया गया है। यहाँ पे देखिए दोनों ही कथन सही है। भारत वन स्थिति रिपोर्ट 2021 के अनुसार बिहार में वृक्षावरण का क्षेत्र है तेईस सौ इकतालीस वर्ग किलोमीटर, दो हज़ार तीन सौ इकतालीस वर्ग किलोमीटर है। बिहार बजट 2022-23 के अनुसार वित्तीय वर्ष 2022-23 में राज्य का कुल राजस्व व्यय, कुल व्यय का कितना प्रतिशत अनुमानित है? तो ये अस्सी पॉइंट सात छः परसेंट है, eighty point seven six percent है। बिहार आर्थिक सर्वेक्षण 2021-22 के अनुसार 2020-21 में राज्य में सकल राज्य घरेलू उत्पाद में तृतीयक क्षेत्र का हिस्सा कितना था? तो ये हो जाएगा आपका 61.2 परसेंट। बिहार आर्थिक सर्वेक्षण 2021-22 के अनुसार 2020-21 में बिहार का निवल राज्य घरेलू उत्पाद 2011-12 के स्तर मूल्य पर कितना था? तो ये हो जाएगा पाँच सौ छियासठ पॉइंट चार सात हज़ार करोड़ रुपए, ठीक है। नेक्स्ट है इसमें बिहार आर्थिक सर्वेक्षण 2021-22 के अनुसार 2020-21 में राज्य में 2011-12 के स्तर मूल्य पर प्रति व्यक्ति सकल राज्य घरेलू उत्पाद कितना है? तो ये हो जाएगा चौंतीस हज़ार तीन सौ चौदह रुपये, ठीक है, चौंतीस हज़ार तीन सौ चौदह रुपये।
अब सेट नंबर चार देखेंगे। फर्स्ट है इसमें पटियाला में आयोजित चौंसठवीं राष्ट्रीय शूटिंग चैंपियनशिप में बिहार की श्रेयसी सिंह ने स्वर्ण पदक जीता है। तो ये किस क्षेत्र की विधायक हैं? तो ये हैं जमुई की विधायक और इन्होंने स्वर्ण पदक जीता है। तीन दिसंबर 2021 को देश रत्न डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद की कौन सी जयंती मनाई गई? तो ये एक सौ सैंतीसवीं जयंती मनाई गई। बिहार में पंचायत चुनाव 2021 कुल कितने चरण में संपन्न हुआ था? तो ये ग्यारह चरणों में संपन्न हुआ था। बिहार में पंचायत चुनाव 2021 में कितना प्रतिशत मतदान हुआ है? तो ये sixty one point one three percent, sixty one point one three percent. Bihar सरकार ने कब तक राज्य के सभी घरों में स्मार्ट प्रीपेड मीटर लगाने की घोषणा की है? तो ये मार्च 2025 तक, मार्च 2025 तक। नेक्स्ट है, मुख्यमंत्री नीतीश कुमार द्वारा राज्य में नशा मुक्ति, बाल विवाह उन्मूलन एवं दहेज प्रथा उन्मूलन के लिए समाज सुधार अभियान की शुरुआत की गई है। तो इसके संबंध में कौन सा कथन सत्य है? तो ये सभी सत्य हैं। यहाँ पे यह यात्रा जो है 22 दिसंबर से 15 जनवरी के बीच की गई। इस यात्रा की शुरुआत मोतिहारी से की गई और इस यात्रा का समापन कहाँ? पटना में हुआ। नेक्स्ट है, बिहार के किस जिले में सात सौ छियासी करोड़ की लागत से कोटेश्वर नाथ मंदिर का शिलान्यास किया गया है? तो ये गया में किया गया है। इंडियन मेडिकल एसोसिएशन का छियानवेवां राष्ट्रीय अधिवेशन कहाँ आयोजित किया गया है? तो ये पटना में आयोजित किया गया है। नेक्स्ट है, 21 दिसंबर 2021 को राज्य कैबिनेट की बैठक का आयोजन कहाँ किया गया है? तो ये वाल्मीकि नगर में। राज्य में चलाया जा रहा सांस कार्यक्रम किससे संबंधित है? तो ये है निमोनिया से नवजात एवं बच्चों की होने वाली मृत्यु के लिए जागरूकता अभियान है सांस कार्यक्रम। ठीक है, स्वच्छ भारत मिशन शहरी के तहत बिहार के किस शहर को बिहार का पहला कचरा मुक्त शहर घोषित किया गया है? तो ये हो जाएगा आपका सुपौल को। निम्न में से किस राज्य के सभी सरकारी अस्पतालों के कैंटीन में दीदी की रसोई कार्यक्रम चलाया जा रहा है? तो ये चलाया जा रहा है बिहार में दीदी की रसोई। कोरोना सहित अन्य प्रकार के वायरस की जीनोम सीक्वेंसिंग के लिए राज्य का पहला लैब कहाँ बनाया जा रहा है? तो ये आई जी I am S Patna में, आई जी I am S Patna में बनाया जा रहा है। संसद द्वारा राष्ट्रीय औषधि शिक्षा एवं अनुसंधान संस्थान विधेयक 2021 को मंजूरी दिया गया है। तो इसके तहत बिहार के किस फार्मा संस्थान को राष्ट्रीय महत्व का दर्जा दिया गया है? ये हो जाएगा हाजीपा सॉरी हाजीपुर औषधि शिक्षा एवं शोध संस्थान, हाजीपुर औषधि शिक्षा एवं शोध संस्थान। किस राज्य सरकार ने अपने पंचायत चुनाव में बिहार पंचायत चुनाव की तकनीक का उपयोग करने का निर्णय लिया है? तो यह है तेलंगाना। ठीक है, तेलंगाना ने लिया है। नेक्स्ट देखते हैं, शिक्षा के क्षेत्र में बदलाव के आधार पर नीति आयोग द्वारा चैंपियन ऑफ चेंज की डेल्टा रैंकिंग जारी की गई है, इसके संबंध में बताना है कौन सा कथन सत्य है। तो इस रैंकिंग में शीर्ष पाँच जिलों में बिहार के मुजफ्फरपुर, औरंगाबाद, बांका, शेखपुरा जिले शामिल हैं और इस रैंकिंग में झारखंड के दुमका जिले को पहला स्थान मिला है। इस रैंकिंग में मुजफ्फरपुर जिले को पूरे देश में दूसरा स्थान प्राप्त हुआ है। तो यहाँ पे डी आंसर है, ये सभी हो जाएगा। इलेक्ट्रिक वाहनों की बिक्री के मामले में राज्यों एवं केंद्र शासित प्रदेशों में बिहार का स्थान बताना है, चौथा है। लोहिया स्वच्छ बिहार अभियान के तहत राज्य का पहला टॉयलेट क्लिनिक कहाँ खोला जाएगा? तो ये कुढ़नी मुजफ्फरपुर में, कुढ़नी मुजफ्फरपुर में। जल जीवन हरियाली मिशन के तहत हरियाली को बढ़ाने में जारी रैंकिंग में किस जिले को शीर्ष स्थान प्राप्त हुआ है? ये हो जाएगा गया को। प्रधानमंत्री ग्रामीण डिजिटल साक्षरता अभियान के तहत बिहार का कौन सा जिला पहले स्थान पे है? तो ये हो जाएगा मधुबनी, ठीक है, मधुबनी। नालंदा अंतर्राष्ट्रीय विश्वविद्यालय को किस देश की संस्था European Society for Quality Research ने क्वालिटी अचीवमेंट अवार्ड 2021 से सम्मानित किया है? तो ये हो जाएगा स्विट्जरलैंड, ठीक है, स्विट्जरलैंड। बिहार में 11 से 13 दिसंबर तक तीन दिवसीय आयुर्वेद पर्व सम्मेलन का आयोजन किया गया, जिसमें मुख्यमंत्री नीतीश कुमार भी शामिल किए हुए हैं। तो ये कहाँ हुआ था? राजगीर में। नेक्स्ट है स्मार्ट सिटी मिशन और एफ एस एस ए आई की संयुक्त पहल पर ईट स्मार्ट सिटी चैलेंज में बिहार के किस शहर को शीर्ष 20 शहरों में शामिल किया गया है? तो ये पटना। बिहार राज्य के शिक्षा विभाग में ग्यारहवीं एवं बारहवीं के बच्चों के सभी विषयों के डाउट क्लियर करने के लिए किस ऐप को लॉन्च किया गया है? तो ये है फिलो ऐप को, फिलो ऐप को। नेक्स्ट है किस तिथि से राज्य में एकल उपयोग प्लास्टिक के निर्माण के आयात, भंडारण, वितरण, बिक्री और उपयोग पर पूर्णतः रोक लगाई गई है? तो ये हो जाएगा एक जुलाई 2022, एक जुलाई 2022। आधारभूत साक्षरता और गणना सूचकांक के संबंध में कौन सा कथन सही है? तो ये हो जाएगा यहाँ पे बड़े राज्यों की श्रेणी में पश्चिम बंगाल को शीर्ष स्थान मिला है और बड़े राज्यों की श्रेणी में बिहार को सबसे अंतिम स्थान मिला है। छोटे राज्यों की श्रेणी में केरल को शीर्ष स्थान मिला है और झारखंड को अंतिम स्थान मिला है। तो ये सारे ही यहाँ पे सही हैं। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार द्वारा बिहार के किस जिले में 730 करोड़ की लागत से कमला नदी पर बैराज के निर्माण कार्य का शुभारंभ किया गया है? तो ये हो जाएगा मधुबनी, ठीक है, मधुबनी के जिले में। बिहार के किस जिले के कुशहर पंचायत से चुनाव जीतने वाली अनुष्का कुमारी सबसे कम उम्र में मुखिया बनने वाली बिहार की पहली उम्मीदवार बन गई हैं। तो ये शिवहर है, ठीक है, शिवहर। बिहार के किस शहर में मैसर्स वारुण बेवरेज लिमिटेड द्वारा कार्बोनेटेड सॉफ्ट ड्रिंक प्लांट की स्थापना की जाएगी? तो ये बरौनी बेगूसराय में, बरौनी बेगूसराय में। बिहार के किस भवन संरचना को A I A Japan architecture award 2021 प्रदान किया गया है? तो ये बिहार संग्रहालय को, बिहार संग्रहालय को। अपराधियों का लेखा जोखा रखने के लिए किस राज्य सरकार की पुलिस द्वारा चक्र ऐप शुरू किया गया है? बिहार के द्वारा। बिहार पुलिस द्वारा राज्य में गंभीर अपराध के अपराधियों की गिरफ्तारी और शराबबंदी की कार्रवाई को लेकर किस विशेष अभियान की शुरुआत की गई है? तो ये ऑपरेशन प्रहार, ठीक है, ऑपरेशन प्रहार की शुरुआत की गई है। नीति आयोग द्वारा जारी चौथे स्वास्थ्य सूचकांक 2021 में 19 राज्यों में बिहार को कौन सा स्थान मिला है? तो बिहार को 18वां स्थान मिला है, 18वां। नेक्स्ट है, बिहार में इथेनॉल की पहली फैक्ट्री की शुरुआत किस जिले में की गई जहां एशिया में सबसे ज़्यादा इथेनॉल का उत्पादन होगा? तो ये भोजपुर में की गई है। हाल ही में स्वैच्छिक रक्तदाता स्मार्ट कार्ड का शुभारंभ करने वाला देश का पहला राज्य बन गया है, ये बिहार बन गया है। नेक्स्ट देखते हैं, बिहार राज्य के पैटर्न पर निम्नलिखित में से किस राज्य में भूमि सर्वेक्षण किया जाएगा? तो ये आंध्र प्रदेश में। बिहार का कौन सा जिला गोविंद भोग चावल के उत्पादन के लिए प्रसिद्ध है? तो ये कैमूर जिला है। नेक्स्ट है, हाल ही में निम्न में से किस राज्य सरकार ने 90 वर्ष के बाद पुनः जाति आधारित जनगणना कराने की घोषणा की है? तो ये बिहार के द्वारा किया गया है। बिहार के किस जिले में प्राथमिक विद्यालय मोछदा में नटखट साइंस लैब खोली गई है? तो ये भागलपुर में खोला गया है नटखट। केंद्र सरकार की सूक्ष्म लघु एवं मध्यम स्फूर्ति योजना के अंतर्गत देश का सबसे बड़ा जूट और नेचुरल फाइबर पार्क बिहार के किस जिले में स्थापित किया जाएगा? ये पूर्णिया जिले में। बिहार के किस जिले में स्थित राजकीय मध्य विद्यालय डिहरू में चिल्ड्रेन बैंक खोला गया है? तो ये हो जाएगा गया में। मधुबनी जिले के शम्स आलम को राष्ट्रपति कोविंद रामनाथ कोविंद द्वारा राष्ट्रीय स्तर पर बेस्ट स्पोर्ट्स पर्सन का अवार्ड दिया गया है। तो इनका किस खेल से संबंध है? इनका संबंध जो है किस खेल से है? पैरा तैराकी, ठीक है, पैरा तैराकी। बिहार में सुरक्षित यात्रा के लिए सड़कों से जुड़े मामलों पर शोध के लिए सड़क अनुसंधान केंद्र का निर्माण किया जा रहा है। तो ये मोकामा पटना, ठीक है, मोकामा पटना। नेक्स्ट है, बिहार सरकार के किस मंत्रालय द्वारा चल रही योजनाओं से संबंधित शिकायत दर्ज करने के लिए ई निश्चय पोर्टल लॉन्च किया गया है? ई निश्चय पोर्टल ये हो जाएगा पंचायती राज मंत्रालय। बिहार के किन जिलों को काला जर मुक्त होने के कारण केंद्र सरकार द्वारा आठ आठ लाख रुपए का पुरस्कार दिया गया है? तो ये आपका हो जाएगा मुजफ्फरपुर, गोपालगंज। डी है इसका आंसर। अब सेट नंबर पाँच देखेंगे। इसमें फर्स्ट है, बिहार में छठा धर्म धम्म सम्मेलन का आयोजन किस विद्यालय परिसर में किया गया? तो ये नालंदा विश्वविद्यालय में किया गया। 2020 के लिए बिहार के कितने व्यक्तियों को पद्म पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? तो ये सात व्यक्तियों को किया गया है। निम्न में से किस व्यक्ति को वर्ष 2020 के लिए पद्म विभूषण सम्मान से सम्मानित किया गया है? तो ये हो जाएगा जॉर्ज फर्नांडिस, ये राजनीति संबंधित है, मरणोपरांत इनको दिया गया है। हाल ही में बिहार का कौन सा एयरपोर्ट पैसेंजर ग्रोथ के मामले में देश का सबसे तेज़ी से बढ़ने वाला एयरपोर्ट बन गया है? तो ये दरभंगा एयरपोर्ट बन गया है। चौदह से सत्ताईस नवंबर तक आयोजित चालीसवें भारतीय अंतर्राष्ट्रीय व्यापार मेले में पार्टनर स्टेट के रूप में किसे चुना गया है? तो ये बिहार को चुना गया है, बिहार को। पचहत्तरवें स्कोच समिट में ई गवर्नेंस को बढ़ावा देने के लिए किस राज्य के प्रशासनिक सुधार मिशन को स्कोच अवार्ड से सम्मानित किया गया है? तो ये हो जाएगा बिहार, ठीक है, बिहार। निम्न में से कौन सा कथन सत्य है बताना है, तो देखेंगे इसमें कौन सा सत्य है। वैशाली के रहने वाले प्रमोद भगत पैरा बैडमिंटन ये खेलते हैं, इनको मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार से सम्मानित किया गया, तो ये बिल्कुल सही है। मुजफ्फरपुर के रहने वाले शरद कुमार, ये पैरा हाई जंप से संबंधित हैं, इनको अर्जुन पुरस्कार से सम्मानित किया है। दोनों ही कथन यहाँ पे सही है, दोनों कथन। बिहार के किस जिले में बाल फिल्म महोत्सव 2021 का आयोजन किया गया है? तो ये पटना में। हाल ही में बिहार के मिथिला क्षेत्र के किस कृषि उत्पाद को जीआई टैग प्रदान किया गया है? तो ये मखाना को दिया गया है। निम्न में से किसे लोक मामले के लिए वर्ष 2021 के पद्म भूषण पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? तो ये रामविलास पासवान को मरणोपरांत इनको दिया गया है। वर्ष 2021 के लिए बिहार के कितने व्यक्तियों को पद्म भूषण एवं पद्मश्री से सम्मानित किया गया है? तो ये एक पद्म भूषण से एक और पद्मश्री से चार को किया गया है सम्मानित। वर्ष 2021 के लिए पद्मश्री से सम्मानित निम्न व्यक्तियों के संबंध में कौन सुमेलित नहीं है बताना है, तो यहाँ सी सुमेलित नहीं है। जो सुमेलित है देख लेते हैं। मृदुला सिन्हा मरणोपरांत इनको साहित्य एवं शिक्षा में दिया गया है, दुलारी देवी को कला के लिए, रामचंद्र मासी मांझी को भी कला के लिए। सी गलत है इसमें। बिहार सरकार ने स्नातक पास करने वाली छात्राओं को कितने रुपए की आर्थिक सहायता देने की घोषणा की है? तो ये हो जाएगा पचास हजार रुपये। उन्नीस नवंबर 2021 को कौन सा प्रकाशोत्सव मनाया गया? तो ये पाँच सौ बावनवा, ठीक है, पाँच सौ बावनवा।
बिहार शिक्षा परियोजना परिषद के द्वारा स्कूलों में छात्राओं को सशक्त करने के लिए एवं स्वयं फैसला लेने के लिए किस कार्यक्रम की शुरुआत की गई है? तो ये किशोरी मंच कार्यक्रम, किशोरी मंच कार्यक्रम की शुरुआत की गई है। एनसीसी उड़ान की ओर से स्वच्छता, पर्यावरण सुरक्षा, महिला सुरक्षा, सामाजिक एकता, दहेज बंदी, शराबबंदी का संदेश देने के लिए सैनिकों की वीर गाथा जन जन तक पहुंचाने के लिए साइक्लोथॉन की शुरुआत कहाँ से की गई है? तो साइक्लोथॉन की शुरुआत गांधी मैदान पटना से की गई है। नेक्स्ट है, महिलाओं की शिकायतों को सुनने एवं उन्हें कानूनी सहायता प्रदान करने के लिए राज्य के कितने पुलिस स्टेशनों में महिला डेस्क की स्थापना की जाएगी? तो ये हो जाएगा 500, ठीक है, 500। बिहार विधानसभा के अध्यक्ष विजय कुमार सिन्हा का कार्यकाल एक साल पूरा होने के अवसर पर उन्होंने बिहार के किस जिले में से अपने सामाजिक संकल्प अभियान युक्त मुक्त सम्मान शुरू किया है? युक्त मुक्त सम्मान ये सिवान से, ठीक है, सिवान से। नवंबर 2021 में बेगूसराय के शहीद सीआरपीएफ इंस्पेक्टर पिंटू सिंह को राष्ट्रपति द्वारा किस सम्मान से सम्मानित किया गया है? तो ये हो जाएगा सी, कीर्ति चक्र से, ठीक है, कीर्ति चक्र से। नौवीं से बारहवीं की कक्षा की छात्राओं को माहवारी की जानकारी देने, स्वच्छता और सफाई के विषय में जागरूक करने के लिए किशोरावस्था पर आधारित किस फिल्म को राज्य के स्कूलों के स्मार्ट क्लास में दिखाया जाएगा? तो ये पहेली की सहेली, पहेली की सहेली। किस विधानसभा क्षेत्र के विधायक मुसाफिर पासवान का नवंबर 2021 में निधन हो गया? तो ये बोचाहा के थे, बोचाहा। निम्न में कौन सा कथन सत्य है बताना है। तो देखते हैं, नवंबर 2021 में बरौनी बेगूसराय में 250 मेगावाट की 250 मेगावाट की दो परियोजनाओं का लोकार्पण किया गया, बिल्कुल सही है। नवंबर 2021 में मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के द्वारा बाढ़ पटना में 660 मेगावाट की पहली बिजली इकाई का लोकार्पण किया गया। देखिए यहाँ दोनों ही सही है। नेक्स्ट है, बिहार सरकार के किस मंत्रालय के द्वारा बिहान ऐप को लॉन्च किया गया है? तो ये है कृषि मंत्रालय। कौन सा कथन यहाँ पे सही है बताना है। तो देखते हैं, बिहार के पहले एक्सप्रेसवे का निर्माण पटना से कोलकाता के बीच किया जाएगा, तो ये बिल्कुल सही है। बिहार के दूसरे एक्सप्रेसवे का निर्माण रक्सौल से हल्दिया के बीच किया जाएगा, तो दोनों ही कथन यहाँ पे सही है। सी है इसका आंसर। नेक्स्ट है, किस बटालियन के कमांडिंग अधिकारी कर्नल बिक्कू मल्ला संतोष बाबी बाबू को मरणोपरांत राष्ट्रीय राष्ट्रपति के द्वारा इनको महावीर चक्र दिया गया है, ठीक है। तो ये 36वीं बिहार बटालियन के कमांडिंग अधिकारी थे।
नेक्स्ट है, केंद्रीय आवास एवं शहरी मंत्रालय द्वारा जारी स्वच्छ सर्वेक्षण 2021 के संबंध में सही कथन बताना है। तो यहाँ पे सर्वश्रेष्ठ गंगा शहर की श्रृंखला में मुंगेर को दूसरा स्थान एवं पटना को तीसरा स्थान प्राप्त हुआ है। तो इसका देखिए आंसर ए हो जाएगा। नेक्स्ट है, केंद्रीय उपभोक्ता मामले मंत्रालय की घोषणा के अनुसार भारत का पहला चावल का साइलो तकनीक पर आधारित स्टील के नए भंडार गृह बिहार के किन जिलों में बनाया जाएगा? तो ये आपका हो जाएगा बक्सर कैमूर में, ठीक है, बक्सर कैमूर में। जल शक्ति मंत्रालय द्वारा नदी शहर गठबंधन की शुरुआत की गई है। इसमें देश के 30 शहरों ने नदी शहर गठबंधन के मसौदे पर हस्ताक्षर किए हैं। इसमें बिहार के चार शहर कौन-कौन हैं? तो ये आपका हो जाएगा मुंगेर, भागलपुर, पटना और बेगूसराय। बी है इसका आंसर। नेक्स्ट है, पटना हाई कोर्ट मुख्य न्यायाधीश संजय करोल ने किस जिले में G plus five building court का उद्घाटन किया है? तो ये हो जाएगा गोपालगंज, ठीक है, गोपालगंज। नेक्स्ट है, नवंबर 2021 में नीति आयोग के द्वारा जारी बहुआयामी गरीबी सूचकांक में सर्वाधिक बहुआयामी रूप से गरीब राज्य कौन है, जहां की 51.91% जनसंख्या गरीब है? तो ये आपका हो जाएगा बिहार। स्वच्छ सर्वेक्षण 2021 में ईस्ट जोन में best city in citizens feedback की कैटेगरी में बिहार के किस जिले को स्वच्छ सिटी अवार्ड से सम्मानित किया गया है? तो ये किया गया है सुपौल को, ठीक है, सुपौल को। बिहार ही नहीं बल्कि देश के पहले ट्रांसजेंडर कांस्टेबल की मृत्यु रेल दुर्घटना में हो गई। तो इनका क्या नाम है? इनका नाम था रचित राज, रचित राज। हाल ही में बिहार राज्य एवं वन एवं पर्यावरण मंत्रालय के द्वारा बिहार के किस जिले में पर्यटन को बढ़ावा देने के लिए मंकी पार्क या बंदर बगीचा इसको कहते हैं तो स्थापित किया गया है? ये अररिया में स्थापित किया गया है। भारत का पहला राज्य कौन है जहां सभी जिलों में चाइल्ड फ्रेंडली कोर्ट की स्थापना की जाएगी? तो ये भी आपका बिहार हो जाएगा। गंगा जल उद्वह योजना के अंतर्गत बिहार के किन शहरों को शुद्ध पेयजल उपलब्ध कराया जाएगा? तो ये हो जाएगा डी होगा इसका आंसर, नवादा, राजगीर, गया और बोधगया। बिहार सरकार के किस मंत्रालय के द्वारा ई संबंधन पोर्टल लॉन्च किया गया है? तो यह है शिक्षा मंत्रालय, शिक्षा मंत्रालय। अक्टूबर 2021 में बिहार कैबिनेट द्वारा कोरोना से होने वाली मृत्यु के लिए कितनी अनुदान राशि देने का निर्णय लिया गया है? तो ये आपका हो जाएगा 4.5 लाख रुपए, 4.5 लाख रुपए। 20 से 22 अक्टूबर के बीच इंडिया स्किल्स क्षेत्रीय प्रतियोगिता का आयोजन कहाँ किया जाएगा? तो ये पटना में किया गया। नेक्स्ट है, बाघों के संरक्षण के विषय में जागरूकता फैलाने के लिए राज्य वन विभाग के द्वारा वाल्मीकि नगर टाइगर रिजर्व से किस टाइगर रिजर्व के लिए रैली ऑन व्हील्स को हरी झंडी दिखाई गई है? तो ये हो जाएगा पलामू टाइगर रिजर्व झारखंड के लिए, पलामू टाइगर रिजर्व झारखंड के लिए। नेक्स्ट है, अक्टूबर 2021 में बिहार के किस जिले में प्लास्टिक कचरे से पेट्रोल व डीजल बनाने की फैक्ट्री का उद्घाटन किया गया है? तो ये हो जाएगा मुजफ्फरपुर। बिहार के किस जिले के कालू घाट पर सबसे बड़ा और मॉडर्न कार्गो टर्मिनल का निर्माण किया जाएगा? तो ये सारण में, सारण में किया जाएगा। सड़क दुर्घटना में घायल लोगों को ससमय अस्पताल पहुंचाने वाले गुड सेमेट्रिन को बिहार सरकार के द्वारा कितने रुपए की पुरस्कार राशि दी जाएगी? तो ये हो जाएगा पाँच हज़ार रुपये, पाँच हज़ार रुपये की, ठीक है। अब नेक्स्ट देखते हैं, मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के द्वारा बिहार के किस जिले में स्थित मंदार में बीस एकड़ में फैले जैव विविधता पार्क का उद्घाटन किया गया है? तो ये बांका में किया गया है। बिहार के किस जिले में बिहार की पहली किसान उत्पादक चाय कंपनी को कॉरपोरेट मामलों के मंत्रालय से प्रमाण पत्र दिया गया है? तो ये किशनगंज, किशनगंज। बिहार के किस जिले में चौथे मधुबनी लिटरेचर फेस्टिवल का आयोजन किया गया? तो ये दरभंगा में। हाल ही में बिहार कृषि विश्वविद्यालय के द्वारा बिहार के किस जिले के पराली प्रबंधन मॉडल को पूरे राज्य में लागू करने का निर्णय लिया गया है? तो यह रोहतास में, ठीक है, रोहतास में। सर्वाइकल कैंसर से सुरक्षा प्रदान करने के लिए पटना के ज्ञान भवन में किशोरी और महिला स्वास्थ्य के क्षेत्र में किस परियोजना की शुरुआत की गई है? तो ये नव्या, नव्या परियोजना की शुरुआत की गई है। वनावरण के क्षेत्रफल की दृष्टि से बिहार के निम्नलिखित जिलों का सही अवरोही क्रम बताना है। तो ये आपका हो जाएगा सी कैमूर, पश्चिम चंपारण और रोहतास जमुई, ठीक है। बिहार में ग्रामीण सड़कों की कुल लंबाई कितनी है? तो ये हो जाएगा एक लाख दो हज़ार तीन सौ छः किलोमीटर है, ठीक है, एक लाख दो हज़ार तीन सौ छः किलोमीटर। बिहार के किस जिले में सबसे अधिक दलहन का उत्पादन होता है? तो ये पटना में होता है, पटना में, ठीक है। ये सेट कंप्लीट हो गया। अब सेट नंबर छः देखेंगे। इसमें फर्स्ट है, बिहार बागवानी विभाग द्वारा चलाई जा रही छत पर बागवानी योजना निम्न में से किस क्षेत्र में लागू किया गया है? तो ये आपका हो जाएगा पटना, मुजफ्फरपुर, गया, भागलपुर और नालंदा, ठीक है। नेक्स्ट है, गया में किस नदी पर बिहार का पहला रबर डैम बनाया गया है? तो ये फल्गु नदी पे बनाया गया है, फल्गु नदी। नेक्स्ट है, अठारह वर्ष से ऊपर की आबादी को कोविड वैक्सीन की पहली डोज देने वाला बिहार का पहला जिला बन गया है, तो ये पूर्वी चंपारण बन गया, पूर्वी चंपारण। पटना में आयोजित इक्कीसवां बिहार सम्मान समारोह 2021 में किस खिलाड़ी को बिहार खेल रत्न सम्मान से सम्मानित किया गया है? तो ये हो जाएगा प्रबोध, प्रमोद भगत और शरद कुमार, इन दोनों को, प्रमोद भगत और शरद कुमार। नेक्स्ट है, बिहार के किस जिले के ब्रह्मयोनि पहाड़ी पर बिहार का पहला नगर वन बनाया गया है जिसे ब्रह्मवन नाम दिया गया है? तो ये है गया। भारतीय रेलवे द्वारा किस रेलवे स्टेशन पर देश का पहला असेंबली एरिया अर्थात आपात शरण स्थल का निर्माण किया जाएगा? तो ये पटना जंक्शन, पटना जंक्शन पे। राष्ट्रीय अध्यापक वैज्ञानिक परिषद के द्वारा किस व्यक्ति को साराभाई अध्यापक वैज्ञानिक राष्ट्रीय मानक पुरस्कार 2021 सम्मानित किया गया? तो यह है आनंद कुमार, आनंद कुमार को। बिहार के किस जिले में गणेश इंजीनियरिंग वर्क्स द्वारा विकसित एक विकेंद्रीकृत जैव चिकित्सा अपशिष्ट भस्मक का वर्चुअली उद्घाटन प्रधान वैज्ञानिक सलाहकार प्रोफेसर के विजय राघवन के द्वारा ये किया गया है? तो ये बक्सर में, ठीक है, बक्सर में। निम्न में से किस संस्था की सीईओ रुक्मणी बनर्जी को प्रतिष्ठित यीदान पुरस्कार 2021 से सम्मानित किया गया है? तो ये आपका हो जाएगा प्रथम फाउंडेशन, ठीक है, प्रथम फाउंडेशन की हैं ये सीईओ। 5 सितंबर 2021 को शिक्षक दिवस के अवसर पर All India Council for Technical Education की ओर से बिहार के किस व्यक्ति को छात्र विश्वकर्मा अवार्ड से सम्मानित किया गया? तो ये आकांक्षा श्रीवास्तव, आकांक्षा श्रीवास्तव को। राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद के द्वारा बिहार के किन शिक्षकों को राष्ट्रीय शिक्षक पुरस्कार 2021 से सम्मानित किया गया है? तो ये आपका हो जाएगा अंजू, नहीं ये नहीं है, देख लीजिए बी और सी है यहाँ पे, तो चंदना दत्त मधुबनी की हैं, हरिदास शर्मा कैमूर की, तो डी है इसका आंसर डी। बिहार में अवैध रूप से प्रवेश करने वाले विदेशी घुसपैठियों के लिए राज्य का पहला डिटेंशन सेंटर किस शहर में स्थापित किया गया है? तो ये हाजीपुर में। बिहार का सबसे बड़ा औद्योगिक पार्क कहाँ स्थापित किया जाएगा? डोभी गया में, डोभी गया में। टोक्यो पैरालंपिक 2020 में शरद कुमार ने high jump T four two event में 1.83 मीटर की कूद लगाकर कांस्य पदक जीता। तो इनका संबंध बिहार के किस जिले से है? तो ये मुजफ्फरपुर के हैं, मुजफ्फरपुर के। रोहतास की किस पैरालंपिक महिला खिलाड़ी को पांचवी बार राज्य खेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? तो ये ममता देवी को, ममता देवी को। सितंबर 2021 में बिहार राज्य कैबिनेट की बैठक में बिहार के किस जिले में पैंसठ किलो लीटर प्रतिदिन क्षमता के राज्य के सबसे बड़े इथेनॉल प्लांट स्थापित करने की स्वीकृति दी गई है? तो ये पूर्णिया में, ठीक है, पूर्णिया में। नेक्स्ट देखते हैं बिहार के किस जिले के ब्रह्मपुर में राज्य का पहला बायोगैस प्लांट स्थापित किया गया है? तो ये आपका हो जाएगा बक्सर में।
शहरी एवं शहरी स्वयं सहायता समूह की प्रशिक्षित महिलाएं बिहार के शहरी निकायों में कॉमन सर्विस सेंटर का संचालन करेंगी। तो इन महिलाओं को किस नाम से पुकारा जाएगा? इनको डीजी सखी के नाम से, डीजी सखी के नाम से। बिहार के किस जिले के किलकारी भवन में राज्य का एकमात्र तितली उद्यान स्थित है? तो ये आपका हो जाएगा पटना में। हाल ही में प्रकाशित पुस्तक मानस के अनमोल मोती के लेखक हैं, तो ये हैं वंदना मिश्रा, वंदना मिश्रा। अर्धसैनिक बलों के बाद बिहार का, बिहार देश का कौन सा राज्य है जिसमें महिला कमांडो टीम तैयार की है? तो ये पहला राज्य है। पूर्व मध्य रेलवे द्वारा राज्य के किस रेलवे स्टेशन पर राज्य का सबसे बड़ा शॉपिंग कॉम्प्लेक्स का निर्माण किया जाएगा? तो ये पटना जंक्शन, पटना जंक्शन। बिहार के किस जिले के मिर्जा रिजवान अमेरिकी फ्रीडम फाउंडेशन से प्रतिष्ठित जॉर्ज वाशिंगटन सम्मान पदक से सम्मानित किए जाने वाले पहले भारतीय बने हैं? पटना के हैं, ठीक है, पटना, पटना के। सितंबर 2021 में सदानंद सिंह का निधन हो गया, इनके संबंध में बताना है। तो ये सारे ही कथन सही है। ये 2000 से 2005 तक बिहार विधानसभा अध्यक्ष रहे हैं। पहली बार 1969 में कांग्रेस के टिकट पर कहलगांव विधानसभा चुनाव जीते हैं। वे कहलगांव भागलपुर से 9 बार चुनाव जीते और वे 2 बार मंत्री बने हैं। नेक्स्ट है, निम्न में से किसे स्वामी ब्रह्मानंद पुरस्कार 2021 सम्मानित किया गया है? तो ये आपका हो जाएगा आनंद कुमार। मूलतः पटना की रहने वाली नीना सिंह किस राज्य की पुलिस विभाग में पहली महिला डायरेक्टर जनरल पद पर नियुक्त हुई हैं? तो ये हो जाएगा राजस्थान पुलिस, राजस्थान पुलिस। बिहार के किस जिले के मंदार पर्वत पर बिहार के दूसरे रोपवे का उद्घाटन किया गया है? तो ये बांका। निम्न में से किस रेल कारखाने में 175 टन भार उठाने की क्षमता वाला देश का पहला क्रेन बनाया जाएगा? तो ये आपका हो जाएगा जमालपुर रेल कारखाना, मुंगेर, बिहार, ठीक है, बिहार में। काले हिरन के संरक्षण के लिए किस जिले में 12 एकड़ में रेस्क्यू सेंटर स्थापित किया जाएगा? तो ये बक्सर में। निम्न में से कौन सा संस्थान इंजीनियरिंग की पढ़ाई हिंदी में शुरू हो करने वाला देश का पहला संस्थान बन गया है? तो ये एनआईटी पटना, एनआईटी पटना। भारतीय खाद्य सुरक्षा और मानक प्राधिकरण का तीसरा राज्य खाद्य सुरक्षा सूचकांक जारी किया गया है। इसके संबंध में सही कथन बताना है। तो बड़े राज्यों में गुजरात को पहला स्थान प्राप्त हुआ है, छोटे राज्यों में गोवा को पहला स्थान प्राप्त हुआ है और बड़े राज्यों में बिहार को अंतिम स्थान बीसवां स्थान प्राप्त हुआ है। तीनों ही इसमें सही है। देश का पहला राज्य कौन होगा जहां गन्ने से बनने वाली गुड़ उत्पादन को उद्योग का दर्जा दिया जाएगा? तो ये बिहार को दिया जाएगा, बिहार ही है। राष्ट्रीय संस्थागत रैंकिंग फ्रेमवर्क द्वारा गुरुवार को जारी देश भर में समग्र रैंकिंग में शीर्ष हंड्रेड संस्थानों में बिहार के सिर्फ एक संस्थान आईआईटी पटना को कौन सा स्थान प्राप्त हुआ है? तो ये इक्यानवा, ठीक है, फिफ्टी वन, इक्यावनवा स्थान प्राप्त हुआ है। बहत्तर सौ करोड़ रुपए की लागत से बिहार के पहले four lane green field expressway का निर्माण किया जा रहा है। इनके संबंध में सही कथन बताना है। तो औरंगाबाद के आमस जीडी रोड से जयनगर के बीच इसका निर्माण किया जा रहा है, सही है। यह औरंगाबाद से पटना होते हुए दरभंगा तक जाएगी, ये भी सही है। 205 किलोमीटर लंबा यह एक्सप्रेस वे उत्तर और दक्षिण बिहार को आपस में जोड़ेगा, तो ये डी आंसर हो जाएगा, डी। नेक्स्ट है, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के जन्मदिन पे 17 सितंबर 2021 पर आयोजित टीकाकरण महाअभियान के तहत टीकाकरण करने में बिहार को कौन सा स्थान मिला है? तो ये पहला स्थान मिला है। Geological survey of geological survey of India के द्वारा हाल ही में बिहार के किस क्षेत्र में फायर क्ले के विशाल भंडार की पुष्टि हुई है? तो एक कहलगांव में, कहलगांव में। बिहार में अपने तरीके का पहला पक्षी प्रदर्शक प्रशिक्षण कार्यक्रम किस जिले में आयोजित किया गया है? तो यह हो जाएगा भागलपुर में। विश्वविद्यालय अनुदान आयोग यूजीसी ने छात्रों के लिए शैक्षणिक पर्यटन के उद्देश्य से देश भर में सौ स्थलों की चिन्हित किया है, तो ये हो जाएगा, कौन हो जाएगा इसमें आंसर क्या होगा? पाँच, ठीक है, पाँच। नेक्स्ट देखते हैं, बिहार सरकार द्वारा एड्स को किस वर्ष तक समाप्त करने का लक्ष्य रखा गया है? तो 2030 तक। नेक्स्ट है, गंगटोक में आयोजित प्रथम ऑल इंडिया बॉल बैडमिंटन प्रतियोगिता में किस राज्य की पुरुष एवं महिला दोनों टीमें चैंपियन बनी हैं? तो ये हो जाएगा आपका बिहार, ठीक है, बिहार। 21 अक्टूबर 2021 को बिहार विधानसभा भवन के शताब्दी समारोह में निम्न में से किस व्यक्ति ने शिरकत की है? तो ये राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद। पटना के किस व्यक्ति ने 2500 से ज़्यादा मैथ्स के फॉर्मूले को संग्रहित कर गोल्डन बुक ऑफ वर्ल्ड में अपना नाम दर्ज किया है? तो ये किसलय शर्मा ने, किसलय शर्मा ने। बिहार की पहली जैविक सब्जी हाट बिहार के किस जिले में स्थित तिलका मांझी स्थित कृषि कार्यालय में खोली गई है? तो ये हो जाएगा भागलपुर में। हाल ही में बिहार का पहला जिला कौन बना है जहां सभी पंचायतों में पुस्तकालय की व्यवस्था की गई है? तो ये हो जाएगा आपका पूर्णिया, ठीक है, पूर्णिया। केंद्र सरकार की योजना के तहत बिहार के किस शहर में राजापुर मोड़ के निकट हेलीपोर्ट बनाने के प्रस्ताव को मंजूरी मिला है? ये बोध गया। कोसी की किस सहायक नदी पर नेपाल में दो हाइडिल परियोजनाएं निर्माण किया जा रहा है, जिससे बिहार को भी बिजली मिल सकेगी। तो ये आपका क्या हो जाएगा? अरुण कोसी, ठीक है, अरुण कोसी। आज़ादी के अमृत महोत्सव कार्यक्रम के तहत 2 से 8 अक्टूबर 2021 के मध्य वन्य जीव सप्ताह का आयोजन कहाँ किया जाएगा? तो ये किया गया है संजय गांधी जैविक उद्यान पटना में। भारत वन स्थिति रिपोर्ट 2021 के अनुसार बिहार में वनावरण एवं वृक्षावरण में क्रमशः वृद्धि हुई है। तो ये हो जाएगा 75 वर्ग किलोमीटर और तीन सौ अड़तीस वर्ग किलोमीटर, ठीक है, 75 वर्ग किलोमीटर और 338 वर्ग किलोमीटर क्रमशः है। वर्ष 2020-21 में गेहूं की उत्पादकता के मामले में बिहार का कौन सा जिला शीर्ष पर रहा है? तो यह बेगूसराय, ठीक है, बेगूसराय। वर्ष 2020-21 में गेहूं का सर्वाधिक उत्पादन निम्न में से बिहार के किस जिले में हुआ है? तो ये हो जाएगा रोहतास में, ठीक है, रोहतास। तो ये सेट भी आपका कंप्लीट हो गया। अब हम लोग सेट नंबर सात देखेंगे। फर्स्ट है इसमें बिहार राज्य से संबंधित किस व्यक्ति को जो बाइडन ने अंतर्राष्ट्रीय धार्मिक स्वतंत्रता का एम्बेसडर एट लार्ज नामित किया है? तो ये हैं Rashad Hussain, Rashad Hussain. Centre for monitoring Indian economy के जून 2021 के आंकड़ों के अनुसार बिहार में बेरोजगारी दर कितनी है? तो ये तेरह पॉइंट आठ परसेंट है, तेरह पॉइंट आठ परसेंट। नेशनल मोनेटाइजेशन पाइपलाइन के तहत बिहार के किस एयरपोर्ट को साल 2023 में निजी हाथों में सौंप दिया जाएगा? तो ये हो जाएगा Jayaprakash Narayan airport Patna. National tiger conservation authority द्वारा बिहार के वाल्मीकि नगर टाइगर रिजर्व को बाघ संरक्षण के लिए कौन सा स्थान दिया गया है? पांचवा स्थान दिया गया है, पांचवा। देश में राष्ट्रपिता महात्मा गांधी को समर्पित पहले बापू टावर का निर्माण बिहार के किस जिले में किया जा रहा है? तो ये पटना में। यूपीएससी 2020 में शीर्ष स्थान प्राप्त करने वाले शुभम कुमार बिहार के किस जिले के हैं? तो ये कटिहार के हैं, कटिहार के। बिहार के पर्यावरण विभाग द्वारा मैकडोवल गोलंबर पार्क का निर्माण किस शहर में किया गया है? तो ये पटना में किया गया है। विश्व हिंदू रक्षा संगठन द्वारा बिहार के किस जिले में मुफ्त भोजनालय रोटी बैंक केंद्र का शुभारंभ किया गया है? तो ये पूर्णिमा, पूर्णिया में किया गया है, ठीक है, पूर्णिया। नेक्स्ट है, बिहार के किस व्यक्ति को पचहत्तरवें स्वतंत्रता दिवस पर रक्षा मंत्रालय के द्वारा सिविल अधिकारियों को दिया जाने वाला सर्वोच्च पुरस्कार चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ प्रशस्ति सम्मान से सम्मानित किया गया है? तो ये जितेंद्र कुमार को, ठीक है, जितेंद्र कुमार। राज्य सरकार ने अगले दो वर्षों में राज्य का हरित आवरण बढ़ाकर कितने प्रतिशत करने का लक्ष्य रखा है? तो सत्रह परसेंट, ठीक है, सत्रह परसेंट। बिहार में पंचायत चुनाव 2021 की अधिसूचना किस तिथि को जारी की गई थी? तो ये आपका हो जाएगा 24 अगस्त 2021 को, 24 अगस्त 2021 को। पटना के गांधी मैदान में पचहत्तरवें स्वतंत्रता दिवस के अवसर पर आयोजित समारोह में प्रदर्शित झांसी जो झा झांकियाँ होती है, इसमें प्रथम किसे मिला है पुरस्कार? बिहार शिक्षा परियोजना परिषद को। बिहार राज्य आपदा प्रबंधन प्राधिकरण का नया उपाध्यक्ष बनाया गया है उदयकांत मिश्र को। बिहार के किस जिले में स्थित जेल डिजिटल साक्षरता अभियान के तहत कैदियों को डिजिटल प्रशिक्षण देने वाला देश का पहला जेल बन गया है? तो ये आपका हो जाएगा बांका, बांका बन गया है। ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं बिहार के किस विश्वविद्यालय में मिल्खा सिंह खेल परिसर का उद्घाटन किया गया है? तो ये आपका हो जाएगा दक्षिण बिहार केंद्रीय विश्वविद्यालय गया। ठीक है, बिहार के किस देश की टेक्नोलॉजी की सहायता से चलता फिरता बिजली घर तैयार किया जा रहा है? तो ये फ्रांस। बिहार के किस जिले में अभियान किताब दान चलाया जा रहा है जिसकी सहायता से ग्रामीण क्षेत्रों में पुस्तकालय खोले गए हैं? तो नेक्स्ट है, ये देखिए इसका आंसर है पूर्णिया। ठीक है, पूर्णिया। बिहार सरकार द्वारा हाल ही में किसे डॉक्टर फादर कामिल बुल्के पुरस्कार दिया गया है? तो ये अनंत विजय को। बिहार के किस जिले के उद्योग केंद्र परिषद में राज्य का पहला मुख्यमंत्री उद्यमी पार्क स्थापित किया गया है? ये पूर्णिया में। ठीक है, पूर्णिया में। देश का पहला सरकारी सहकारी संस्थान कौन बन गया है? ठीक है, देश का पहला सरकारी संस्थान कौन बन गया है जिसके अंतर्राष्ट्रीय मान के अनुरूप बीज उत्पादन, प्रबंधन और बीज की पारदर्शी प्रणाली पर भारत मानक ब्यूरो ने मुहर लगाई है? तो ये आपका हो जाएगा बिहार राज्य बीज निगम। पूर्व मध्य रेल के नए महाप्रबंधक के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो ये अनुपम शर्मा को, अनुपम शर्मा को। बिहार के किस जिले में टेस्ट ट्यूब के माध्यम से गर्भ धारण कराने के बाद बछिया का जन्म हुआ है? तो ये बेगूसराय में। एनीमिया मुक्त भारत सूचकांक 2020-21 में राष्ट्रीय रैंकिंग में बिहार को कौन सा स्थान मिला है? तो बाईसवां स्थान मिला है, बाईसवां। उत्तर बिहार का पहला और राज्य का दूसरा थैलेसीमिया डे केयर सेंटर किस जिले में स्थापित किया जाएगा? तो ये मुजफ्फरपुर में। बिहार का पहला सौ फीसदी डिजिटल बैंकिंग वाला जिला बन गया है, ये जहानाबाद बन गया है, जहानाबाद। विश्व बाल सप्ताह के अवसर पर आयोजित किड्स टेक ओवर प्रोग्राम के तहत बिहार के किस बालिका को एक दिन के लिए यूनिसेफ बिहार की जिम्मेदारी सौंपी गई? तो ये आध्या को। अगस्त 2021 में किस प्रसिद्ध साहित्यकार और भारतीय प्रशासनिक सेवा से अवकाश प्राप्त अधिकारी का निधन हो गया? तो ये भगवती शरण मिश्र का, भगवती शरण मिश्र। नेक्स्ट देखते हैं, 18 वर्ष के अधिक उम्र के अधिक उम्र के 100% लोगों का टीकाकरण करने वाला बिहार का पहला प्रखंड कौन बन गया है? तो ये बनकटवा प्रखंड पूर्वी चंपारण, पूर्वी चंपारण में है। बिहार सिविल सेवा प्रोत्साहन योजना के तहत संघ लोक सेवा आयोग की मुख्य परीक्षा की तैयारी के लिए कितने रुपए का प्रोत्साहन राशि दिया जाएगा? एक ये एक लाख रुपए, ठीक है, एक लाख रुपए। बिहार के बहत्तर हजार प्रारंभिक विद्यालय में मिड डे मील से शिक्षकों को अलग करके इसकी जिम्मेदारी किसे देने का निर्णय लिया गया है? तो ये आपका हो जाएगा अक्षय पात्र फाउंडेशन, अक्षय पात्र फाउंडेशन। निम्न में से किस व्यक्ति को सामाजिक और राजनीतिक के क्षेत्र में उल्लेखनीय योगदान के लिए ऑल इंडिया उलमा बोर्ड के सौजन्य से मौलाना अबुल कलाम आज़ाद अवार्ड से सम्मानित किया जाएगा? तो ये आपका हो जाएगा राजीव रंजन प्रसाद, राजीव रंजन प्रसाद। देश का पहला डॉल्फिन रिसर्च सेंटर का उद्घाटन पर्यावरण, वन और जलवायु मंत्री नीरज कुमार के द्वारा बिहार के किस जिले में किया गया है? तो ये पटना में। हाल ही में चर्चा में रहा मोइनुल हक स्टेडियम किस जिले में स्थित है? तो ये आपका हो जाएगा पटना में। अब नेक्स्ट देखते हैं, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने मन की बात कार्यक्रम में बिहार के किस जिले के सुखेत मॉडल का जिक्र करते हुए कचरे से कमाई योजना की तारीफ की है? तो ये मधुबनी, ठीक है, मधुबनी। बिहार में जल जीवन हरियाली अभियान के तहत विभिन्न जिलों की रैंकिंग में किस जिले को प्रथम स्थान मिला है? तो ये गया को मिला है, गया को। नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट है बिहार स्वास्थ्य विभाग द्वारा होम आइसोलेशन में रह रहे मरीजों को बेहतर देखभाल के लिए किस ऐप को लॉन्च किया गया है? तो ये ऐप है H I T hit Covid app, hit Covid app. Bihar शिक्षा परियोजना परिषद द्वारा पहली से बारहवीं कक्षा की पुस्तकों को ऑनलाइन उपलब्ध कराने के लिए कौन सा पोर्टल लॉन्च किया गया है? तो ये है ई लॉट्स, ई लॉट्स। काव्य संग्रह अप डाउन में फंसी जिंदगी की रचना के लिए किस कवि को मैथिली शरण गुप्त पुरस्कार 2021 प्रदान किया गया है? दिलीप कुमार को। मई माह में हुए निधन के संबंध में अब देखना ही सुमेलित करना है, व्यक्ति और संबंधित क्षेत्र यहाँ पे दिए हुए हैं। तो डॉक्टर शांति जैन बिहार गौरव गान की लेखिका हैं, रघुनंदन लाल भाटिया बिहार के पूर्व राज्यपाल और पंडित चंद्रनाथ मिश्र ये प्रसिद्ध मैथिली साहित्यकार। तो ये सभी यहाँ पे सुमेलित हैं। Bihar oxygen production promotion policy 2021 लाने वाला देश का कौन सा राज्य बन गया है पहला? नौवीं शताब्दी की कुबेर की मूर्ति बिहार से किस जिले में मिली है? तो ये हो जाएगा पटना में मिली है, पटना में। बिहार के किस जिले के कृषि विज्ञान केंद्र को पराली प्रबंधन में उत्कृष्ट कार्य के लिए इको एग्रीकल्चर 2021 अवार्ड से सम्मानित किया गया है? तो ये हो जाएगा आपका रोहतास को। माता पिता की मृत्यु या फिर माता पिता में से किसी एक की मृत्यु कोरोना वायरस संक्रमण के कारण हो गई हो तो ऐसे बच्चों को 18 वर्ष की आयु होने तक 1500 रुपये की आर्थिक सहायता प्रदान करने के लिए किस राज्य सरकार द्वारा मुख्यमंत्री बाल सहायता योजना की शुरुआत की गई है? तो ये बिहार के द्वारा किया गया है। अब नेक्स्ट देखते हैं, पूर्व मध्य रेलवे के अधिक राजस्व देने वाले टॉप थर्टी स्टेशनों की सूची में किस रेलवे स्टेशन को पहला स्थान प्राप्त हुआ है? तो ये हो जाएगा पटना जंक्शन। जल जीवन हरियाली अभियान के तहत बिहार के किस जिले में तालाब के ऊपर तैरता हुआ बिजली घर बनाया जा रहा है? सुपौल और दरभंगा में बनाया जा रहा है, सुपौल और दरभंगा में। डॉक्टर विनय कारक की आत्मकथा मेरी यादें का लोकार्पण किसके द्वारा किया गया है? तो फागू चौहान के द्वारा। बिहार के ग्रामीण विकास विभाग के द्वारा मनरेगा योजना के तहत सघन पौधारोपण अभियान चलाकर वर्ष 2021-22 में राज्य के कितने पौधे लगाने का लक्ष्य रखा गया है? दो करोड़ पौधे। नेक्स्ट है, भारत वन स्थिति रिपोर्ट 2021 के अनुसार बिहार में वृक्षारोपण कुल भौगोलिक क्षेत्रफल का कितना प्रतिशत है? 2.48% है। बिहार आर्थिक सर्वेक्षण 2021-22 के अनुसार बिहार में फसल सघनता सर्वाधिक किस जिले में थी? तो ये हो जाएगा शिवहर जिले में, शिवहर में। नेक्स्ट है, बिहार में 2020-21 में चावल की उत्पादकता थी तो ये 2447 किलोग्राम प्रति हेक्टेयर थी। ठीक है, तो इस तरह ये आपका सेट कंप्लीट हुआ है। अब सेट एट देखते हैं। इसमें फर्स्ट है, बिहार में चकबंदी के लिए चक बिहार एप्लीकेशन किस संस्था द्वारा विकसित किया गया है? आईआईटी रुड़की के द्वारा। भारत का पहला ऑनलाइन एग्री हैकथॉन बिहार के किस जिले में आयोजित किया गया है? तो ये भागलपुर में आयोजित किया गया है। जून 2021 में किस राज्य सरकार ने ये घोषणा की है कि सरकारी भवनों के निर्माण में फ्लाई ऐश से बनी ईंटों का उपयोग किया जाएगा? तो ये बिहार के द्वारा, ठीक है, बिहार के द्वारा घोषणा किया गया है। नेक्स्ट देखते हैं, कृषि क्षेत्र में यांत्रिकीकरण को बढ़ावा देने साथ ही लघु एवं सीमांत किसानों को कृषि संयंत्र उपलब्ध कराने के लिए किस राज्य सरकार द्वारा मुख्यमंत्री हरित कृषि संयंत्र योजना की शुरुआत की गई है? तो ये बिहार के द्वारा। जुलाई 2021 में केंद्रीय कैबिनेट के विस्तार किया गया है, तो इसके संबंध में कौन सा कथन सत्य है बताना है। तो यहाँ पे सभी सत्य हैं। बिहार से केवल दो सांसदों को मंत्री बनाया गया है। पशुपति कुमार पारस को खाद्य प्रसंस्करण उद्योग मंत्रालय का कार्यभार सौंपा गया। रामचंद्र प्रसाद सिंह को इस्पात मंत्रालय का कार्यभार सौंपा गया। ये सभी सही हैं। नेक्स्ट है, आंगनबाड़ी कार्यकर्ताओं के शैक्षणिक स्तर में सुधार के लिए बिहार सरकार द्वारा किस योजना की शुरुआत की गई है? तो ये आपका हो जाएगा सुनंदनी कार्यक्रम, सुनंदनी कार्यक्रम। 2020-21 में बिहार को कौन सा जिला मछली उत्पादन में शीर्ष स्थान पर रहा है? तो ये मधुबनी है। बिहार की किस महिला किसान को 2020 के लिए पंडित दीनदयाल उपाध्याय अंत्योदय कृषि पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? तो ये वंदना कुमारी, ठीक है, वंदना कुमारी को। नेक्स्ट है, मुख्यमंत्री युवा एवं महिला महिला उद्यमी योजना किस राज्य सरकार द्वारा शुरू किया गया है? बिहार के द्वारा। गर्भवती महिला और नवजात शिशु को मॉनिटरिंग के लिए किस राज्य सरकार द्वारा अनमोल ऐप को लॉन्च किया गया है? तो यह है बिहार। नेक्स्ट देखते हैं, नीति आयोग और यूएनडीपी द्वारा जारी आकांक्षी जिला रैंकिंग में टॉप ट्वेंटी बिहार का कौन सा जिला शामिल है? तो ये उपयुक्त सभी हैं, मुजफ्फरपुर, अररिया, औरंगाबाद। बिहार के किस नदी पर डगमारा जल विद्युत परियोजना का निर्माण किया जा रहा है? तो ये कोसी में किया जा रहा है। निम्न में से किस राज्य सरकार द्वारा शिक्षा के क्षेत्र में ई संबंधन पोर्टल की शुरुआत की गई है? तो बिहार में। राजगीर में स्थित स्थापित किए जा रहे खेल विश्वविद्यालय में महिलाओं के लिए कितने प्रतिशत सीटों को आरक्षित किया गया है? तो ये आपका हो जाएगा तैंतीस परसेंट। बिहार के भागलपुर में जीआई प्रमाणित जर्दालू आमों की पहली कमर्शियल खेप किस देश में भेजी गई? तो ये ब्रिटेन को। बिहार के किस जिले में डगमारा जल विद्युत परियोजना का निर्माण किया जा रहा है? तो ये सुपौल में किया जा रहा है। बिहार के किस जिले से बाढ़ प्रभावित क्षेत्रों में टीकाकरण के लिए टीका वाली नाव अभियान शुरू किया गया है? तो ये मुजफ्फरपुर में शुरू किया गया है। बिहार के किस रेलवे स्टेशन से भोजपुरी पेंटिंग पर आधारित कॉरिडोर की शुरुआत की गई है? आरा जंक्शन। बिहार सरकार ने मुजफ्फरपुर में कैंसर अस्पताल के निर्माण के लिए किस संस्था के साथ समझौता किया है? तो ये हो जाएगा टाटा मेमोरियल सेंटर के साथ। नेक्स्ट है, अनामिका शर्मा ने भारत की सबसे कम उम्र की स्काई डाइवर बनने का रिकॉर्ड बनाया है और इसका संबंध बिहार से है। बिहार के किस जिले में स्थित नवीनगर पावर जनरेटिंग कंपनी ने 660 मेगावाट वाली बिजली उत्पादन की दूसरी इकाई शुरू की है? तो ये औरंगाबाद, ठीक है, औरंगाबाद। कोरोना संकट में मानव सेवा में उत्कृष्ट योगदान के लिए world book of record London की तरफ से सम्मानित होने वाले बिहार के पहले विधायक बने हैं पवन जायसवाल। पवन जायसवाल। बिहार में कृषि उत्पादों के निर्यात के लिए पहला इनलैंड कंटेनर डिपो कहाँ बनाया जा रहा है? तो ये फतुहा में बनाया जा रहा है। जुलाई 2021 में बिहार के राज्यपाल फागू चौहान तथा पश्चिम बंगाल के राज्यपाल जगदीप धनखड़ ने पटना में किस पुस्तक का विमोचन किया है? तो ये आपका हो जाएगा ऑपरेशन खुखरी। वर्ष 2020-21 के लिए बिहार का शीर्ष राजभाषा पुरस्कार डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद शिखर सम्मान किसे प्रदान किया गया है? तो ये हो जाएगा किसे? प्रोफेसर विश्वनाथ तिवारी को। कोरोना काल में मानसिक तनाव को दूर करने के लिए वर्चुअल पार्क की शुरुआत करने वाला पहला राज्य है बिहार। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, नीति आयोग द्वारा जारी एसडीजी रिपोर्ट दो हज़ार बीस इक्कीस में बावन अंकों के साथ बिहार को कौन सा स्थान मिला है? तो ये बिहार को इसमें सबसे अंतिम। जीएसटी काउंसिल ने बिहार के किस मंत्री को ग्रुप ऑफ मिनिस्टर में सदस्य मनोनीत किया है? तो ये आपका हो जाएगा सी तारकिशोर प्रसाद। त्रिस्तरीय पंचायत परामर्श समिति द्वारा पंचायत का कार्यभार संभालने वाला बिहार का पहला जिला बन गया है, तो ये शिवहर बन गया है। नेक्स्ट देखते हैं, मुख्यमंत्री युवा उद्यमी योजना के तहत बिहार सरकार द्वारा युवाओं को कितने लाख रुपए तक का ऋण दिया गया है? तो ये आपका हो जाएगा दस लाख। रेल कर्मियों के द्वारा रचित कविता कार्यों के लिए बिहार के किस व्यक्ति को मैथिली शरण गुप्त पुरस्कार 2021 सम्मानित किया गया है? तो ये दिलीप कुमार को। नेक्स्ट है, हाल ही में लोकसभा में लोक जनशक्ति पार्टी के संसदीय दल के नेता कौन बने हैं? तो ये पशुपति कुमार पारस बने हैं। बिहार सरकार ने टीकाकरण महाअभियान कर दिखाएगा बिहार के तहत छः महीने में कितने लोगों का टीकाकरण करने का लक्ष्य निर्धारित किया है? तो ये आपका हो जाएगा छः करोड़, ठीक है, छः करोड़ लोगों का। हाल ही में जारी आंकड़ों के अनुसार वित्त वर्ष 2020-21 में मशरूम उत्पादन में बिहार का स्थान है तीसरा। एसडीजी इंडेक्स 2021 के अनुसार बिहार में सड़क दुर्घटना में मृत्यु दर प्रति एक लाख आबादी पर कितनी है? तो यह हो जाएगा बी, इसका छः छः परसेंट है। भारतीय डाक विभाग द्वारा संचालित इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक की बैंकिंग सुविधा देने में बिहार के किस जिले की शाखा ने देश में पहला स्थान? तो ये हो जाएगा नवादा। बिहार में नए राष्ट्रीय राजमार्ग N H one thirty nine W का निर्माण किया जा रहा है। यह पटना को किस जिले से जोड़ेगा? तो ये हो जाएगा बेतिया, पश्चिमी चंपारण से। पर्यटन को बढ़ावा देने के लिए किस देश के कॉन्सुलेट जनरल ऑफ इंडिया ने बिहार को अपना टूरिज्म पार्टनर बनाया है? तो ये है दक्षिण अफ्रीका। बिहार के किस व्यक्ति को विश्व हिंदू परिषद का अध्यक्ष चुना गया है? डॉक्टर रविंद्र नारायण सिंह को। डॉक्टर रविंद्र नारायण सिंह को। निम्न में से किन व्यक्तियों को आर्थिक रूप से सशक्त बनाने हेतु पटना में गरिमा गृह की स्थापना? तो ये हो जाएगा ट्रांसजेंडर को। हाल ही में जारी राष्ट्रीय सांख्यिकी कार्यालय के सर्वे के अनुसार बिहार में कितनी महिलाओं के पास रोजगार है? तो ये हो जाएगा सिक्स पॉइंट सिक्स परसेंट महिलाओं को। बिहार के किस विभाग द्वारा परिमार्जन पोर्टल की शुरुआत की गई है? तो ये की गई है राजस्व एवं भूमि सुधार आयोग विभाग के द्वारा। पूर्वी मध्य रेलवे के किस मंडल को निर्धारित समय पर रेल परिचालन में शीर्ष स्थान प्राप्त हुआ है? तो ये हो जाएगा आपका समस्तीपुर मंडल में। बिहार सरकार ने किस वर्ष तक टीबी मुक्त बनने का लक्ष्य निर्धारित किया है? तो ये 2025 तक। 2025 तक। बिहार के दरभंगा एयरपोर्ट का नाम किस प्रसिद्ध व्यक्ति के नाम पर रखे जाने की घोषणा हुई है? तो ये विद्यापति। महाराष्ट्र के राज्यपाल भगत सिंह कोश्यारी द्वारा बिहार की किस लेखिका को साहित्य गौरव पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? तो ये पूनम आनंद को। पूनम आनंद को। बच्चों को बाल श्रम से बचाने के लिए किस राज्य सरकार द्वारा बाल मित्र कार्ड योजना शुरू की गई है? तो ये बिहार के द्वारा किया गया है। नेक्स्ट अब देखते हैं, बिहार के मैथिली, मगही, भोजपुरी तथा अंगिका भाषा को किस राज्य में द्वितीय राजभाषा का दर्जा दिया गया है? तो ये है झारखंड। बिहार में वर्तमान में चल रही तेरह लघु जल विद्युत परियोजनाओं की कुल संस्थापित संस्था ये क्षमता कितनी है? तो ये है चौहत्तर पॉइंट तीन मेगावाट, ठीक है, चौहत्तर पॉइंट तीन मेगावाट। शहरी केंद्र को पुनर्परिभाषित करने के बाद बिहार में शहरीकरण का वर्तमान स्तर तो ये पंद्रह पॉइंट तीन परसेंट है। तो ये सेट कंप्लीट हो गया। सेट नंबर नाइन देखते हैं। फर्स्ट है इसमें केंद्रीय गृह मंत्रालय ने बिहार के किस जिले के कुर्था पुलिस स्टेशन को वर्ष 2020 के लिए बिहार का सर्वश्रेष्ठ पुलिस स्टेशन घोषित किया है? तो ये आपका हो जाएगा अरवल का है। बिहार के किसान आंदोलन नेता स्वामी सहजानंद सरस्वती की आत्मकथा मेरा जीवन संघर्ष किस देश के वेस्लियन विश्वविद्यालय में पढ़ाई जाएगी? तो ये अमेरिका में पढ़ाई जाएगी, ठीक है, अमेरिका में। राज्य में चौंसठ दिनों में पाँच करोड़ पौधे लगाने के लिए किस राज्य सरकार द्वारा मिशन 5.0 शुरुआत किया गया है? तो बिहार के द्वारा। हृदय में जन्मजात छेद वाले बच्चों के मुफ्त इलाज के लिए बिहार सरकार द्वारा किसी योजना की शुरुआत की गई है? तो यह मुख्यमंत्री बाल हृदय योजना की शुरुआत की गई है। F S S A I FSSAI द्वारा बिहार के किस मंदिर के प्रसाद नवेदम को blissful hygiene offering to God का प्रमाण पत्र दिया गया है? तो ये पटना का महावीर मंदिर, ठीक है, पटना का महावीर मंदिर। हाल ही में प्रकाशित पुस्तक एलिवेशन ऑफ लाइफ को एशिया बुक ऑफ रिकॉर्ड में शामिल किया गया। इसके लेखक हैं अनुराग आनंद। अप्रैल 2021 में मेवालाल चौधरी जी का निधन हो गया। इनके संबंध में कौन सा कथन सत्य है बताना है। तो ये सारे ही सत्य हैं। ये पूर्व में शिक्षा मंत्री थे। इन्होंने बिहार विधानसभा 2020 में तारापुर सीट से चुनाव जीता था और तारापुर से वो दो बार विधायक बने थे। अब नेक्स्ट देखते हैं। हाल ही में कबाड़ से गौरैया की कलाकृति बिहार के किस जिले में बनाई गई है? तो ये पटना में। भारत में जल निकायों को गजेटियर के रूप में प्रकाशित करने वाला बिहार देश का कौन सा राज्य बन गया है? तो ये पहला राज्य बन गया है। भारत सरकार के फिट इंडिया मूवमेंट कार्यक्रम में बिहार के जिलों में कौन सा जिला प्रथम स्थान पे है? नवादा है। बिहार का पहला जैव विविधता पार्क किस जिले में खोला गया है? तो ये आपका हो जाएगा अररिया में। उत्तर भारत का पहला सिटीजन बायो डीजल पंप किस जिले में खोला गया है? तो ये समस्तीपुर में। नेक्स्ट है, बिहार का पहला इंटरनेशनल सुपर पावर ग्रिड किस जिले में बनाया गया है? तो ये बनाया जाएगा आपका कटिहार में। कटिहार में बनाए जा रहे सुपर ग्रिड के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है। तो यहाँ पे देखते हैं, गया और रोहतास के बाद बिहार का यह तीसरा सुपर ग्रिड होगा और इसकी क्षमता सात सौ पैंसठ किलोवाट है। तीनों देश नेपाल, भूटान, बांग्लादेश से बिजली लाइन से जोड़ने वाला यह बिहार का पहला, बिहार जो है पहला राज्य है। तीन सारे ही कथन यहाँ पे सही हैं, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं अब वन टाइम इम्प्रूवमेंट स्कीम के तहत पहली बार बिहार की एक सड़क के लिए सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्रालय ने एक हज़ार तिरालीस पॉइंट सिक्स नाइन करोड़ रुपए की स्वीकृति दी है। तो इसके तहत मुंगेर से मिर्जापुर चौकी के बीच किस राष्ट्रीय राजमार्ग को विकसित किया जाएगा? तो ये आपका हो जाएगा राष्ट्रीय राजमार्ग एट्टी, अस्सी है। नेक्स्ट है गांधीवादी और समाज सेवी द्वारिको सुंदर रानी का निधन हो गया, तो ये किस आश्रम से थे? तो ये समन्वय आश्रम से संबंधित है। बिहार में पहली बार किस दलहन के सरकारी खरीद की प्रक्रिया 15 अप्रैल 2021 से शुरू की गई है? चना एवं मसूर, ठीक है, चना मसूर की। दिल्ली हाट के तर्ज पर बिहार के विभिन्न शहरों में हाट बनाए जाएंगे, तो इसकी शुरुआत सर्वप्रथम कहाँ? तो ये दरभंगा से शुरू किया जा रहा है। बिहार के सरकार द्वारा किन कॉलेजों में लड़कियों के न्यूनतम एक तिहाई सीट आरक्षण करने की घोषणा की गई है? तो ये आपका हो जाएगा इंजीनियरिंग और मेडिकल कॉलेज में, ठीक है, इंजीनियरिंग और मेडिकल कॉलेज में किया गया है। मई 2020 सॉरी 21 है, तो मई 2021 में बिहार के किस जिले में प्राचीन नगर सभ्यता के अवशेष प्राप्त हुए हैं? तो ये आपका हो जाएगा मधुबनी से हुए हैं, मधुबनी से। बिहार सरकार के स्वास्थ्य विभाग के द्वारा 121 वैक्सीनेशन वैन को टीकाकरण के लिए रवाना किया गया, तो इसे नाम दिया गया है टीका एक्सप्रेस। बिहार के किस जिले में देश का पहला ज्योतिष चिकित्सा ओपीडी शुभारंभ किया गया है? दरभंगा। मई 2021 में देश का पहला एग्री हैकथॉन का आयोजन कहाँ किया जाएगा? तो ये आपका हो जाएगा कृषि विश्वविद्यालय सबौर भागलपुर में, ठीक है, कृषि विश्वविद्यालय सबौर भागलपुर में। नेक्स्ट है, उचित मूल्य पर सब्जी उपलब्ध कराने के लिए ई रिक्शा के माध्यम से सब्जियों का विपणन कराने की सेवा तरकारी एक्सप्रेस का शुभारंभ बिहार के किस शहर में किया गया है? तो ये आपका हो जाएगा पटना में, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं, बिहार सरकार द्वारा ताज़ी सब्जी की आपूर्ति के लिए कौन सा एक वेब पोर्टल लॉन्च किया जाएगा? तरकारी मार्ट। लोगों को गैर मोटर चालित परिवहन का उपयोग करने के लिए प्रोत्साहित करने के लिए राजधानी पटना में किस नाम से एक स्ट्रीट का निर्माण किया जा रहा है, किया गया है? तो ये happy street, happy street. Bharat one स्थिति रिपोर्ट 2021 के अनुसार बिहार में कुल भौगोलिक क्षेत्रफल का कितना प्रतिशत वनावरण है? Seven point eight four percent, seven point eight four percent. केंद्रीय गृह मंत्रालय के द्वारा बिहार के छः जिले को नक्सल मुक्त घोषित किए जाने के बाद बिहार में वर्तमान में नक्सल प्रभावित जिले कितनी रह गई हैं? तो ये दस रह गई हैं, दस। नेक्स्ट है, बिहार के शहरों के बुनियादी ढांचे में सुधार के लिए बिहार सरकार द्वारा किस नई पहल की शुरुआत की गई है? तो ये green field township, green field township की। निम्न में से किसके जन्मदिन को हाल ही में विकास दिवस के रूप में मनाया गया है? तो ये नीतीश कुमार के जन्मदिन को, नीतीश कुमार के। लगभग चौदह वर्षों से लंबित बिहार की सबसे बड़ी क्षमता वाली सोलर परियोजना कजरा और पीरपैती परियोजना ये कहाँ स्थित है? तो ये हो जाएगा लखीसराय भागलपुर में स्थित है। वर्तमान में बिहार में लागू कृषि रोड मैप थ्री की अवधि कितने वर्ष के लिए बढ़ा दी गई है? तो ये होगा एक वर्ष के लिए बढ़ा दी गई है। बिहार राज्य कैबिनेट की बैठक के अनुसार चिकित्सा अभियंत्रण और खेल विश्वविद्यालय के कुलाधिपति कौन बने हैं? मुख्यमंत्री बने हैं। किस टेलीकॉम कंपनी ने पीएम वानी योजना के तहत बिहार में डिजिटल क्रांति को बढ़ावा देने के लिए गांव-गांव में वाईफाई स्पॉट लगाने की घोषणा की है? ये आपका हो जाएगा बीएसएनएल। हाल ही में बिहार सरकार द्वारा निम्नलिखित में से कौन सी योजना को पुनः जीवित किया जा रहा है? तो ये योजना है सतघरवा जलाशय योजना। केंद्र सरकार के स्वदेश दर्शन योजना के तहत बिहार के किन शहरों को जोड़ा जाएगा? तो ये हो जाएगा सबको जोड़ा जाएगा, इन सभी को, सीतामढ़ी, बक्सर, दरभंगा, इन सभी को। हाल ही में मिथिला रत्न पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया है? तो ये कृष्णा कुमार ठाकुर को सम्मानित किया गया है। बिहार का कौन सा शहर देश का पहला आयुध निर्माण शहर बन गया है? तो ये हो जाएगा आयुध निर्माण शहर बन गया है, ये है राजगीर, ठीक है, राजगीर बन गया है, ए है इसका आंसर। 6.2 करोड़ की लागत से तैयार होने वाला देश का पहला शिल्प कला म्यूजियम बिहार के किस जिले में बनेगा? ये आपका हो जाएगा पटना में बनेगा। साहित्य अकादमी अनुवाद पुरस्कार 2020 में मैथिली भाषा के लिए किसको दिया गया है? तो ये स्वर्गीय जितेंद्र नारायण झा को दिया गया है। 1 अक्टूबर 2021 को हुई कैबिनेट की बैठक के अनुसार राज्य के कितने जिलों में बालू खनन को मंजूरी दी गई है? तो ये आठ, आठ जिलों में दी गई है। जून 2021 में पटना एम्स में 2 से 18 साल तक के बच्चों पर किस कोरोना वैक्सीन का ट्रायल किया गया है? तो ये हो जाएगा कोवैक्सीन का, ठीक है, कोवैक्सीन का। बिहार में ई निश्चय पोर्टल किस विभाग द्वारा लॉन्च किया गया है? तो ये पंचायती राज विभाग के द्वारा, पंचायती राज विभाग के द्वारा। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने पटना के गांधी मैदान में कितनी बार झंडा फहराकर बिहार के पहले मुख्यमंत्री श्री कृष्णा कृष्ण सिंह द्वारा बनाए गए रिकॉर्ड को तोड़ दिया है? तो ये आपका हो जाएगा 15 बार। बिहार सरकार द्वारा जारी घोषणा के अनुसार गंगा नदी के किनारे कितने जिलों में जैविक कॉरिडोर का निर्माण किया गया है? तो ये 13 किया गया है। हाल ही में कौन पुलिस उप अधीक्षक के रूप में चयनित होने वाली बिहार की पहली मुस्लिम लड़की बनी है? तो ये है रजिया सुल्तान, ठीक है, रजिया सुल्तान। जुलाई 2021 में जनता दल यूनाइटेड के राष्ट्रीय अध्यक्ष के रूप में चुना गया है ललन सिंह को। बिहार आर्थिक सर्वेक्षण 2021-22 के अनुसार वर्ष 2016-17 से 2021 तक की अवधि में प्राथमिक क्षेत्र की वृद्धि दर कितनी रही है?
तो ये 2.3 परसेंट रही है, 2.3 परसेंट। बिहार आर्थिक सर्वेक्षण 2021-22 के अनुसार वर्ष 2020-21 में राज्य में बिजली की प्रति व्यक्ति खपत कितनी रही है? तो ये 350 किलोवाट आवर। बिहार आर्थिक सर्वेक्षण 2021-22 के अनुसार वर्ष 2020-21 में राज्य में बिजली की उपलब्ध क्षमता कितनी है? तो ये 6073 मेगावाट है, 6073 मेगावाट। ठीक है, तो ये सेट आपका कंप्लीट हो गया। अब हम लोग सेट नंबर टेन देखेंगे। फर्स्ट है इसमें बिहार का दूसरा खादी मॉल बिहार के किस जिले में खोला जाएगा? तो ये दरभंगा में। हिंदी कविता संग्रह टोकरी में दिगंत हेरी गाथा के लिए बिहार के किस साहित्यकार को साहित्य अकादमी पुरस्कार 2020 से सम्मानित किया गया है? तो ये अनामिका को, अनामिका को। ग्राम उजाला योजना के पहले चरण की शुरुआत बिहार के किस जिले में हुई है? तो ये भोजपुर में। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार द्वारा मार्च 2021 में देश के दूसरे एवं बिहार के पहले ग्लास ब्रिज का उद्घाटन कहाँ किया जा रहा है? राजगीर में किया जा रहा है, राजगीर में। देश के पहले म्यूजियम बिनाले का आयोजन कहाँ किया जाएगा? तो ये पटना में। बिहार देश का कौन सा राज्य है जिसने इथेनॉल नीति को मंजूरी दी है? तो ये पहला राज्य है। बिहार दिवस 2021-22 का थीम क्या रखा गया है? तो इसका थीम है जल जीवन हरियाली। परिनिर्वाण की मुद्रा में विश्व की सबसे लंबी भगवान गौतम बुद्ध की प्रतिमा बिहार में कहाँ बनाई जा रही है? तो ये हो जाएगा बोध गया में। ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं ईज ऑफ लिविंग इंडेक्स 2020 में 10 लाख से अधिक की आबादी वाले शहरों में राजधानी पटना को कौन सा स्थान मिला है? तो ये तैंतीसवां, थर्टी थ्री मिला है, थर्टी थ्री रैंक। नेक्स्ट है जल शक्ति मंत्रालय के द्वारा बिहार की किन दो नदियों को जोड़ने की योजना को मंजूरी दी गई है? कोसी मेची। ठीक है, कोसी मेची। दो हरित ऊर्जा शहर वाला बिहार का देश का पहला राज्य बन गया है, तो यह शहर है राजगीर बोधगया। ठीक है, राजगीर बोधगया। बिहार के किस फिल्म अभिनेता को सड़सठवें राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार में बेस्ट एक्टर का अवार्ड दिया गया है? तो ये मनोज बाजपेयी को। बिहार के किस जिले के वीरपुर में देश के सब दूसरे सबसे बड़े फिजिकल मॉडलिंग सेंटर का निर्माण किया जा रहा है? तो ये सुपौल में किया जा रहा है, सुपौल में। इलेक्ट्रिक बसों का परिचालन करने वाला बिहार देश का कौन सा राज्य बन गया है? तो ये तीसरा राज्य बन गया है। बिहार के किस जिले के सिमरिया घाट को हरिद्वार एवं प्रयागराज के संगम तट की भांति विकसित किया जाएगा? तो ये आपका बेगूसराय हो जाएगा, बेगूसराय। बिहार के पहले पोर्टेबल आंगनबाड़ी केंद्र का उद्घाटन किस राज्य में, किस जिले में किया जा रहा है? ये मुजफ्फरपुर में। उद्योग स्थापित करने पर 10 लाख रुपए की प्रोत्साहन राशि प्रदान करने के लिए किस राज्य सरकार द्वारा मुख्यमंत्री अनुसूचित जाति एवं अनुसूचित जनजाति उद्यमी योजना की शुरुआत की गई है? तो ये बिहार के द्वारा किया गया है। अब नेक्स्ट देखते हैं मार्च 2021 में बिहार के किस निर्माण कार्य को देश का सर्वश्रेष्ठ निर्माण कार्य माना गया है और उसे विश्वकर्मा पुरस्कार प्रदान किया गया है? तो ये आपका हो जाएगा महात्मा गांधी सेतु का जीर्णोद्धार। नेक्स्ट है, सुखोई युद्ध विमान उड़ाने वाली देश की पहली महिला फाइटर पायलट कौन बनी है? तो ये अंजलि बनी है। सी है इसका आंसर। किस परियोजना के तहत मुंडमाल गंगा परिक्रमा अभियान की शुरुआत की गई है, जिसके तहत 2500 किलोमीटर की यात्रा पूरी कर टीम पटना पहुँची है? तो ये अतुल्य गंगा परियोजना, बी है इसका आंसर। निम्न में कौन सुमेलित है बताना है। तो यहाँ पे हम लोग देखेंगे वर्तमान में बिहार विधानसभा के अध्यक्ष विजय कुमार सिन्हा है, बिल्कुल सुमेलित है। वर्तमान में बिहार विधानसभा के उपाध्यक्ष हैं महेश्वर हजारी और बिहार विधान परिषद के सभापति अवधेश नारायण सिंह है। तो ये सभी ही यहाँ पे सुमेलित है। डी है इसका आंसर। नेक्स्ट है, आईपीएल की तर्ज पर बिहार क्रिकेट लीग बीपीएल का आयोजन पटना में किया गया, इसका खिताब किस टीम ने जीता है? तो ये दरभंगा डायमंड्स ने जीता है, दरभंगा डायमंड। सात फरवरी 2021 को बिहार विधानसभा के कितने वर्ष पूरे हुए हैं? तो ये हो जाएगा आपका सौ वर्ष। ई भंडारण प्रणाली को लागू करने वाला बिहार देश का कौन सा राज्य बन गया है? पहला राज्य बन गया है। पच्चीस फरवरी दो, देखिए पच्चीसवां क्वेश्चन है, फरवरी 2021 में जलवायु परिवर्तन एवं कार्बन उत्सर्जन को कम करने हेतु बिहार ने किस संस्था के साथ समझौता किया है? तो ये हो जाएगा यूएनईपी, यूनेप के साथ किया है। बिहार में स्थित किस झील को बिहार का पहला सामुदायिक रिजर्व घोषित किया गया है? तो ये गोगाबिल झील कटिहार, गोगाबिल झील कटिहार को। बिहार के उद्यान या अभयारण्य में देश का प्रथम गैंडा प्रजनन और संरक्षण केंद्र बनकर तैयार हो गया है। तो ये कहाँ? संजय गांधी जैविक उद्यान पटना में। नेक्स्ट है, बिहार के पटना में जलवायु परिवर्तन पर विश्व का पहला भोजपुरी पॉडकास्ट लॉन्च किया गया है। तो इसका नाम क्या है? इसका नाम है धरती मैया। हाल, हाल ही में किस राज्य सरकार द्वारा वंडर ऐप और अश्वनी पोर्टल लॉन्च किया गया है? तो यह है बिहार के द्वारा लॉन्च किया गया है। बिहार का पहला और देश का चौथा बोर्ड रनिंग सेंटर बिहार के किस जिले में स्थापित किया गया है? ये भागलपुर में। बिहार सरकार द्वारा किस वर्ष तक हंड्रेड परसेंट साक्षरता का लक्ष्य निर्धारित किया गया है? तो ये आपका हो जाएगा 2030 तक, ठीक है, इसका आंसर हो जाएगा 2030, सी है इसका आंसर। नेक्स्ट है, फरवरी 2021 में बिहार कृषि विभाग के द्वारा उद्यान महोत्सव का आयोजन कहाँ किया गया? तो कहाँ किया गया? ये पटना में। पटना के बाद बिहार का दूसरा चिड़ियाघर किस जिले में बनाया जाएगा? तो ये आपका हो जाएगा अररिया में, ठीक है, अररिया में। जस्टिस रिपोर्ट 2020 में बिहार को कौन सा स्थान प्राप्त हुआ है? तेरहवां स्थान मिला है। निम्न में से किस पार्टी को हाल ही में बिहार में राज्य पार्टी का दर्जा दिया गया है? तो ये भाकपा माले को दिया गया, भाकपा को। मार्च 2021 में केंद्र सरकार द्वारा बिहार के किस जिले के मोतीपुर ब्लॉक में मेगा फूड पार्क बनाने की मंजूरी दी गई है? तो ये आपका हो जाएगा मुजफ्फरपुर।
वर्ष 2020-21 में बिहार में मछली का उत्पादन कितना रहा? तो ये 6.83 लाख टन रहा। नेक्स्ट देखते हैं, 4 मार्च 2021 को मैला आंचल और मारे गए गुलफाम जैसी पुस्तकों के लेखक की सवी जयंती मनाई गई है। तो ये फणीश्वर नाथ रेणु के द्वारा लिखा गया है। नेक्स्ट है, मार्च 2021 में National Council of Employed Economic Research के द्वारा 2021 के लिए वार्षिक भूमि रिकॉर्ड और सेवा सूचकांक जारी किया गया है। इसमें बिहार को कौन सा स्थान मिला है? तो इसमें बिहार को मिला है 8वां स्थान। नेक्स्ट देखते हैं, 27 फरवरी 2021 को पटना हाई कोर्ट के शताब्दी भवन का उद्घाटन किसके द्वारा किया गया है? तो ये शरद अरविंद बोबड़े के द्वारा। निम्न में कौन सा कथन सत्य है बताना है। तो देखते हैं यहाँ पे, गाछ रुसल अक्षी के लिए कमलकांत झा को मैथिली साहित्य अकादमी पुरस्कार 2020 से सम्मानित किया गया है, सही है ये। हुसैन उल हक को उर्दू साहित्य अकादमी पुरस्कार 2020 से सम्मानित किया गया है। और मैथिली में सियाराम झा को सरस के लिए बाल साहित्य अकादमी पुरस्कार 2020 दिया गया है। यहाँ पे सारे ही कथन सही हैं, डी है इसका आंसर। नेक्स्ट देखते हैं, बिहार के किस जिले में स्थित कांवर झील को बिहार का पहला रामसर स्थल घोषित किया गया है? तो ये हो जाएगा बेगूसराय। हाल ही में बिहार के शाही लीची, लीची जो है को पहली खेप भेजी गई, किसको भेजी गई? निर्यात की गई ब्रिटेन को। नेक्स्ट है, किस राज्य के पर्यावरण वन एवं जलवायु परिवर्तन विभाग ने लोगों को संवेदनशील बनाने में मदद करने के लिए नेचर क्योर्स यू, प्रकृति आपका इलाज करती है अभियान शुरू किया है? तो ये बिहार ने किया है, ठीक है, बिहार ने किया है। बिहार में किस कार्यक्रम के तहत डीडी बिहार पर 9वीं से 12वीं के छात्रों के लिए कक्षाएं किस नाम से ऑनलाइन शुरू की जाएगी? तो ये है मेरा दूरदर्शन मेरा विद्यालय। बिहार के किस जिले में पोस्टल कोविड नाइन्टीन सेंटर का उद्घाटन केंद्रीय मंत्री रविशंकर प्रसाद ने किया है? तो ये हो जाएगा पटना। भारत वन स्थिति रिपोर्ट 2021 के अनुसार बिहार में वनावरण का क्षेत्र है सात हज़ार तीन सौ अस्सी पॉइंट सात नौ वर्ग किलोमीटर, सात नौ वर्ग किलोमीटर। वर्ष 2020-21 में बिहार के निम्न में से किस जिले में ऋण जमा अनुपात राष्ट्रीय औसत से अधिक रहा? तो यह है पूर्णिया। वर्ष 2019 के प्रतिदर्श निबंधन प्रणाली के अनुसार बिहार में शिशु, शिशु मृत्यु दर तो ये हो जाएगा 29 मृत्यु प्रति 1000 जीवित प्रसव पे 29 मृत्यु है। वर्ष 2021-22 में बिहार का सकल राजकोषीय घाटा सकल राज्य घरेलू उत्पाद का कितना प्रतिशत था? तो ये three point zero percent, three percent था।